नमस्कार, आप देख रहे हैं Loktantra, मैं हूं आपके साथ अक्षय। आगामी लोकसभा चुनाव को लेकर जोर आजमाइश तेज हो चुकी है। हर सियासी दल हर वो हथकंडा अपनाने को तैयार है जो जीत की मंजिल तक ले जाने में मददगार साबित हो सकता है। दिल्ली के रामलीला मैदान में चल रही BJP की दो दिवसीय राष्ट्रीय कार्य परिषद का समापन तो हो चुका है, लेकिन इस दौरान मिशन दो हज़ार उन्नीस फतेह करने को लेकर न सिर्फ हुंकार भरी गई बल्कि कार्यकर्ताओं को जीत का मंत्र भी दिया गया। कार्यकर्ताओं को संबोधित करते हुए प्रधानमंत्री ने जहां विपक्षियों पर जोरदार हमला बोला, तो वो ये भी भरोसा दिलाने की कोशिश की कि अगर देश को ऊंचाई पर ले जाने का कोई दल मादा रखता है तो वो सिर्फ BJP है। प्रधानमंत्री ने दो हज़ार उन्नीस का आम चुनाव सल्तनत और संविधान में आस्था रखने वालों के बीच करार दिया। साथ ही Congress को अपने रडार पर लेते हुए कहा कि राम मंदिर निर्माण में सबसे बड़ी बाधा Congress है। Congress अपने वकीलों के माध्यम से न्याय प्रक्रिया में बाधा पहुंचाने की कोशिश कर रही है। और इतने नहीं, विपक्षी दलों पर तंज कसते हुए प्रधानमंत्री ने कहा कि जिन क्षेत्रीय दलों का जन्म Congress की विचारधारा के खिलाफ हुआ था, आज वही दल अपना अस्तित्व बचाने के लिए किसी के भी साथ जाने को तैयार। इस दौरान वित्त मंत्री अरुण जेटली के निशाने पर भी विपक्षी पार्टियां रही। विरोधी दलों पर कटाक्ष करते हुए अरुण जेटली ने कहा कि यह आपसी दुश्मनों का गठबंधन है, न तो उनके विचारों में समानता है और न ही उनका उद्देश्य एक है। यानी कुल मिलाकर चुनाव की घड़ियां नजदीक आते ही आरोप प्रत्यारोप का दौर उफान पर है। ऐसे में सवाल इस बात को लेकर उठ रहे हैं कि BJP के सामने दो हज़ार चौदह के मुकाबले चुनौतियां काफी बढ़ी हैं। अपनी नाराजगी BJP के लिए अपनों की नाराजगी भी एक बड़ी चिंता का विषय है, जबकि विपक्षियों के सामने भी परेशानियां कम नहीं। देश के सबसे बड़े सूबे में सपा और बसपा के गठबंधन पर मुहर तो लग चुकी है, लेकिन Congress आर एल डी के साथ छोटे छोटे उन दलों के सामने भी परेशानी अब कम नहीं है जो अब तक किसी के साथ गठबंधन में नहीं। ऐसे में आज हम Loktantra में इसी चुनावी घमासान पर चर्चा करेंगे। BJP के राष्ट्रीय अधिवेशन को संबोधित करते हुए प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि ये BJP के कार्यकर्ताओं का समर्पण ही है कि हर दिन हर वर्ष को शुभ बनाता है। कभी दो कमरों और दो सांसदों वाली पार्टी इतने बड़े स्तर पर राष्ट्रीय परिषद की बैठक कर रही है, ये अपने आप में अद्भुत है। लोकसभा चुनाव से पहले देश भर से जुटे करीब बारह हजार कार्यकर्ताओं के साथ इस बैठक को चुनावी शंखनाद के तौर पर देखा जा रहा है। अधिवेशन में जहां मिशन दो हज़ार उन्नीस के लिए रणनीति पर मंथन हुआ, तो वहीं Congress समेत विपक्षी दलों पर खूब निशाने भी साधे गए।
दिल्ली के रामलीला मैदान में BJP की राष्ट्रीय परिषद के समापन सत्र में प्रधानमंत्री Narendra Modi ने अपने संबोधन में पार्टी कार्यकर्ताओं को जीत का मंत्र दिया।
प्रधानमंत्री ने कहा कि पिछले साढ़े चार साल में BJP के नेतृत्व में जिस तरह हमारी सरकारें चली हैं, उससे लोगों में ये भाव स्थापित हुआ है कि देश को ऊंचाई पर अगर कोई दल ले जा सकता है तो वो सिर्फ और सिर्फ BJP है। राष्ट्रीय परिषद में किसान, गरीब और वर्तमान राजनीति से जुड़े प्रस्ताव रखे गए। पीएम मोदी ने कहा कि हमारी कोशिश होनी चाहिए कि हमें इन प्रस्तावों में लिखी एक एक बात याद हो, ये बातें घर घर तक पहुंचानी चाहिए। मोदी ने BJP कार्यकर्ताओं से चुनाव के लिए जी जान से जुटने का आह्वान किया और कहा कि ये लड़ाई सल्तनत और संविधान में आस्था रखने वालों के बीच की है। Congress पर हमला बोलते हुए प्रधानमंत्री ने कहा कि जब वह गुजरात के मुख्यमंत्री थे तो Congress ने बारह सालों तक उन्हें परेशान किया, लेकिन उन्हें कानून पर और संस्थानों पर भरोसा था।
एक तरफ वो लोग हैं जिन्हें हर हाल में केवल अपनी सल्तनत बचाए रखनी है और दूसरी तरफ हम लोग हैं जो बाबा साहब आम्बेडकर के संविधान को मानते हैं, उसके अनुसार चलते हैं।
पीएम मोदी ने कहा कि Congress अपने वकीलों के माध्यम से न्याय प्रक्रिया में भी बाधा पहुंचाने की कोशिश कर रही है। उन्होंने आरोप लगाया है कि Congress अयोध्या मामले का समाधान नहीं चाहती है। गठबंधन की राजनीति पर कटाक्ष करते हुए पीएम मोदी ने कहा कि जो राजनीतिक दल एक जमाने में Congress के तौर तरीकों को सही नहीं मानते थे, वो आज एकजुट हो रहे हैं।
भारतीय राजनीतिक इतिहास के एक असफल प्रयोग को Mahagathbandhan के नाम से प्रचारित करने का अभियान चल रहा है। जिन दलों का जन्म Congress और Congress की कार्य संस्कृति के विरोध में हुआ था, जो उस जमाने में Congress के तौर तरीकों को बर्दाश्त नहीं कर पाए, वही विरोधी दल आज एकजुट हो रहे हैं।
इससे पहले शनिवार की सुबह लखनऊ में बीएसपी सपा की साझा प्रेस कॉन्फ्रेंस में मायावती ने कहा था कि बीएसपी और सपा के गठबंधन से मोदी और अमित शाह की नींद उड़ जाएगी, जिसका जवाब अधिवेशन में पहुंचे यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने दिया।
प्रधानमंत्री श्री Narendra Modi की तथा BJP के राष्ट्रीय अध्यक्ष श्री अमित शाह की, अर्थात इन दोनों गुरु व चेले की नींद उड़ाने वाली अति महत्वपूर्ण एवं ऐतिहासिक प्रेस कॉन्फ्रेंस हो रही है।
देखिए, ये अवसरवादी, जातिवादी और भ्रष्ट मानसिकता का गठबंधन है।
जो विकास नहीं चाहता, जो सुशासन नहीं चाहता, जो अराजकता, दंगा और अव्यवस्था और अराजकता का कारण है, इस नापाक, भ्रष्ट और जातीय मानसिकता से त्रस्त गठबंधन को मुंहतोड़ जवाब दे।
विपक्ष के प्रस्तावित गठबंधन पर वित्त मंत्री अरुण जेटली ने भी निशाना साधा। जेटली ने कहा कि ये आपसी दुश्मनों का गठबंधन है, न उनके वोटों में समानता है और न ही उनके उद्देश्य एक है। चुनाव कभी इस गणित पर नहीं जीता जाता। शुक्रवार को अपने संबोधन में BJP अध्यक्ष अमित शाह ने दो हज़ार उन्नीस के आम चुनाव को विचारों का युद्ध करार दिया था और कहा था कि लोकसभा चुनाव दो विचारधाराओं के बीच की लड़ाई है। Bureau report, A P N.
या तो सवाल आज इसी बात को लेकर हम उठा रहे हैं कि BJP के सामने दो हज़ार चौदह के मुकाबले चुनौतियां काफी बढ़ गई हैं। अपनों की नाराजगी BJP के लिए एक बड़ी चिंता का विषय है, जबकि विपक्षियों के सामने भी परेशानियां कम नहीं हैं। देश के सबसे बड़े सूबे उत्तर प्रदेश में सपा और बसपा के गठबंधन पर मुहर तो लग चुकी है, लेकिन Congress आर एल डी के साथ छोटे छोटे उन दलों के सामने भी परेशानियां कम नहीं हैं जो अब तक किसी के साथ गठबंधन में नहीं। ऐसे में आज हम इसी चुनावी घमासान पर चर्चा करेंगे। सभी खास मेहमान हमारे साथ जुड़ चुके हैं। सबसे पहले अपने दर्शकों की मुलाकात अपने आज के सभी सम्मानित अतिथियों से। मेरे साथ नोएडा स्टूडियो से चार खास मेहमान जुड़ रहे हैं। डॉक्टर सीमा मलिक जी हैं जो एन सी पी को रिप्रेजेंट करेंगी। अजय वीर सिंह जी हमारे साथ जुड़े हैं आर एल डी का पक्ष रखने के लिए हमारे साथ। रमेश ठाकुर जी हमारे साथ इस चर्चा का हिस्सा हैं, आप वरिष्ठ पत्रकार हैं। Congress की तरफ से प्रतिनिधि वी एस दुबे साहब हमारे साथ इस कार्यक्रम में शामिल हैं, जबकि लखनऊ से दो खास मेहमान हैं। मनोज यादव जी हैं, आप नेता हैं समाजवादी पार्टी के, और भारतीय जनता पार्टी की तरफ से शबनम पांडे जी हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे साथ इस कार्यक्रम में शामिल होने के लिए। शुरुआत शबनम पांडे जी मैं आपसे ही करूंगा। कार्यकर्ताओं में जोश भरने के साथ प्रधानमंत्री जी ने जीत का मंत्र तो दे दिया, लेकिन कितनी बड़ी चुनौती है BJP के सामने दो हज़ार चौदह के रिजल्ट को दोहराने की?
देखिए अजय जी, मैं ये बात बताना चाहती हूँ कि जिस तरीके से मायावती जी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहा कि हम नींद उड़ाने जा रहे हैं मोदी जी और इनकी, पर मैं ये बताना चाहती हूँ कि नींद तो विपक्षियों का मोदी जी ने लगातार जीत करके उड़ा रखा है। इसलिए जहां ना नीति है, ना नेता है, ना कोई दिशा है, न, कुछ भी नहीं है जिनके पास, और सभी पार्टियां एकजुट होकर लगी हुई हैं कि कैसे हम मोदी जी को हटाएं।
हाँ।
और जनता इन लोगों को पहले ही नकार चुकी है और छोटे मोटे बहुमत से नहीं, एक प्रचंड बहुमत के साथ हमारी सरकार बनी थी और जनता आज भी जानती है कि ये सरकार अंतिम पंक्ति में खड़े लोगों के सहयोग कर रही है, अंतिम पंक्ति में खड़े लोगों तक योजनाएं पहुंचा रही है, जबकि पुरानी सरकारों की योजनाएं को लकवा मार चुका था, बस कागजों पे योजना होती थी और उद्घाटन करते थे, लेकिन लोकार्पण करने का समय नहीं आता था।
जी हाँ हाँ हम्म
उद्घाटन करा और कह दिया कि हमने ये बना दिया, हमने वो ब... हम उनकी हर अधूरी काम अधूरे काम को भी पूरा कर रहे हैं और नई नई नीतियां भी बना रहे हैं।
हम्म
तो हमारे हमारा काम बोलेगा। इन्होंने काम बोलता है का नारा लिया सपा ने और बाद में वो मुकर गए कि हमें साथ पसंद है करके राहुल जी के साथ गठबंधन किया।
हम्म
और उस वक्त कहते थे कि राहुल जी का मान सम्मान हमारा मान सम्मान है, आज कह रहे हैं मायावती जी का मान सम्मान हमारा है। लेकिन आप देख चुके हैं कि किस तरीके से Congress से अब छत्तीस का आंकड़ा इनका हो गया।
नहीं शबनम जी, मुझे इस बात इस बात का फिर जवाब दीजिए कि BJP के लिए सबसे बड़ी चुनौती कौन है, Congress या फिर क्षेत्रीय दल?
कल को देखिए, BJP बहुत मजबूती से ग्राउंड पे है, BJP के लिए कोई चुनौती नहीं है। BJP इनके लिए चुनौती बनी हुई है सभी विपक्षियों के लिए, चाहे वो क्षेत्रीय दल हो या राष्ट्रीय दल हो, सबके लिए BJP ही चुनौती बनी हुई है।
हम्म
इसलिए ये सत्ता, बस ये सत्ता के लोभी हैं, इनको देश और प्रदेश हित में सोचने की तो इनको फुर्सत ही नहीं है, क्योंकि ये अपने परिवार को बढ़ाते हैं, अपने परिवार का धन बढ़ाते हैं, परिवार की बढ़ोतरी करते हैं।
हम्म
जो दलितों और पिछड़ों के नाम पे वोट तो मांगते हैं, पर उनकी जो हश्र इन्होंने उत्तर प्रदेश में भी किया है वो उत्तर प्रदेश की जनता जानती है।
चले, बिल्कुल बिल्कुल, आप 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 ये जो तमाम आरोप लगा रही हैं, कुछ इसी तरह के आरोप विपक्षी दलों की तरफ से आप लोगों के लिए लगते हैं। मैं Congress पर इस पर एक प्रतिक्रिया जरूर लूंगा। वी एस दुबे साहब, BJP कह रही है कि सल्तनत बनाम संविधान पर आस्था रखने वालों के बीच में यह लड़ाई है, यानी सीधा टारगेट गांधी परिवार।
देखिए, उनको पता है कि संविधान पे आस्था कौन रख रहा है। जितने इंडिपेंडेंट इंस्टीट्यूशंस थे सबको इन्होंने तार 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 कर दिया। आज सभी अपने रोना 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 लेके रो रहे हैं कि जो सत्तर सालों से इंडिपेंडेंटली देश में रन कर रहे थे, जिसमें कोई इंटरफेरेंस नहीं था, चाहे वो जुडिशियरी हो, सी बी आई हो, ई डी हो, वहां पे इन्होंने इंटरफेरेंस करके आज लोग भयभीत हैं उस इंडिपेंडेंट इंस्टीट्यूशंस को लेके, क्योंकि आगे आने वाले समय में क्या होगा।
हम्म लोग भयभीत हैं या Congress?
आज इंस्टीट्यूशंस पे प्रश्न चिन्ह लगा लगा रहे हैं BJP के लोग।
दुबे जी, लोग ज्यादा भयभीत हैं या Congress?
सवाल, Congress ना कभी भयभीत हुई है और ना कभी होगी।
हाँ।
देखिए, असल तो भाई
जब अंग्रेजों से भयभीत नहीं हुई तो भाजपा के लोगों से क्या भयभीत होगी? जब आतंकवादियों से भयभीत नहीं हुई तो भाजपा के लोगों से क्या भयभीत होगी? जब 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 एक घोर धर्मनिरपेक्षता के राग को
देश को आतंकवाद में झोंकने वाले, भ्रष्टाचार
शबनम जी सुन लीजिए, उन्होंने
धर्मनिरपेक्षता को गला घोट दिए
में
धैर्य के साथ आपको सुना, उन्हें भी
तब हम भयभीत नहीं
झोंकने वाले,
सुन लीजिए,
हुए, तो आज इनसे
घोटाले में झोंकने
उन्हें भी अपनी बात रखने दीजिए।
भयभीत क्या क्या होंगे?
वाले Congress आज आज हमें शीशा दिखा रहे हैं।
जब जात पात पे इन्होंने देश को तोड़ने की कोशिश की तब हम भयभीत नहीं हुए, तो आज इनसे भयभीत होकर क्या करेंगे?
पहले खुद तो देखें।
नहीं, आज आज मुख्यमंत्री तो काल के बारह साल याद दिलाने की कोशिश भी प्रधानमंत्री ने की है। हालांकि अपने कार्यकर्ताओं को संबोधित कर रहे थे, उन्होंने कहा कि बारह साल उन्हें परेशान करने में Congress ने कोई कोर कसर नहीं छोड़ी और जांच एजेंसियों से लेकर सरकारी मशीनरी का खूब दुरुपयोग किया गया। और आपकी पार्टी के गुजरात के नेता तो खूब खुलेआम भी कहते थे कि जेलों की सफाई करवा लें, Narendra Modi का जीवन जेल में बीतना है।
देखिए, ये तो मुख्यमंत्री जी को भी पता है और जैसे आरोप किस पे आरोप है, कौन आज कुंठित है, कौन कौन इंडिपेंडेंट इंस्टीट्यूशंस कुंठित है और वो आरोप किस पे लग रहे हैं, ये खुद भी जिसके खुद मुंह काला है वो खुद दूसरे के मुंह को काला कहना अपने लिए उचित समझता है, क्योंकि उसको पता है कि मेरा मुंह भी काला है, पूरा शरीर भी काला हो गया है। आज के डेट में BJP के पूरे मुंह काला, पूरे शरीर काला, ये इनको दो हजार फोर्थ कमिंग इलेक्शन में ये कहीं नजर नहीं आने वाले।
आज उनके अध्यक्ष भी जमानत पे बाहर है।
जनता समझ गई है, जुमले हैं और जुमले के लॉलीपॉप पे पकड़ाना चाहते हैं। दो हज़ार चौदह में पकड़ाया था इन्होंने, वो जुमला खत्म हो चुका है, दो हज़ार उन्नीस में फिर पकड़ाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन जनता वाकिफ है इनके नारों से।
चले छोड़े, आज आज हम उपलब्धियों पर, नाकामियों पर बात नहीं कर रहे हैं, आज हम मुकाबले की बात कर रहे हैं कि तमाम विपक्षी पार्टियां एकजुटता की बात कर रही हैं दुबे जी, कि एक मजबूत Mahagathbandhan। आपको लग रहा है कि जो Mahagathbandhan का सपना पहले देखा जा रहा था उसकी धार कमजोर हो गई?
देखिए, गठबंधन आज से नहीं हो रही है, मैं आपको बताना चाहूंगा उन्नीस सौ नब्बे से लगातार गठबंधन हो गई है और अभी भी वर्तमान सरकार है वो भी गठबंधी गठ, गठबंधन की सरकार है, उसमें भी बारह चौदह पार्टियां हैं।
हाँ। हम्म हम्म
इसके पहले भी जो सरकारें बनी थी वो भी गठबंधन की सरकार है। तो अब गठबंधन सत्ता का एक बीस सालों से रूप बन गया है।
हम्म
आप गठबंधन को अनुचित नहीं कर सकते।
हाँ।
गठबंधन एक उचित लोकतांत्रिक परिवेश में अगर होता है तो ये ये देखिए, मौके की दोस्ती मैं बताऊं, रामविलास पासवान जी पहले Congress के साथ थे, लालू जी के साथ थे, अब इनके साथ आ गए थे।
नहीं, अनुचित नहीं कहा जा रहा है, लेकिन लेकिन जैसे तमाम पार्टियां कहते हैं कि मौके की दोस्ती ठीक नहीं होती ना। हम्म
इन्होंने कौन सा परिपाटी उसमें कैलकुलेट की?
हम्म
आपने अकालियों के साथ इन्होंने दोस्ती की, कौन सी परिपाटी की? मुफ्ती मोहम्मद सईद के पार्टी से इन्होंने किया दोस्ती, वो कौन सी परिपाटी की? एक समय विरोध कर घूर घोर विरोधी थे जम्मू और कश्मीर में।
इस वक्त दोस्त दोस्तों की ज्यादा जरूरत Congress को है। दुबे साहब संक्षेप में जवाब दे दिए, इस वक्त Congress को दोस्तों की सबसे ज्यादा जरूरत है।
ये देखिए, दोस्तों को Congress को हमेशा दोस्तों की जरूरत रहती है और हमेशा दोस्तों को गले लगाती है।
चले ठीक है, लेकिन लेकिन कई आपके दोस्त ऐसे हैं जो पहले दोस्त थे जो अब गले लगाने को तैयार नहीं है।
Congress वैसी पार्टी है, Congress जनता के लिए काम करती है, देश के लिए काम करती है, देश की हर जनता Congress का दोस्त है, हर जनता को गले लगाती है और हर जनता के लिए काम करती है।
उनमें से एक मनोज यादव जी भी हमारे साथ हैं। अब मनोज यादव जी को भी सुन लीजिए दुबे जी, मनोज यादव जी को भी सुन लीजिए। मनोज यादव जी, अब तो ये तय है कि Congress आप लोगों के साथ नहीं है, हालांकि दो सीटें आप लोगों ने छोड़ दी हैं, रायबरेली, अमेठी। हो सकता है कि इसके लिए आगे की कोई रणनीति आप लोगों के पास हो, लेकिन आर एल डी को बीच सड़क पर क्यों छोड़ दिया?
देखिए, आर एल डी के बारे में अभी किसी तरीके का कोई फैसला नहीं हुआ है, लेकिन निश्चित रूप से वो भी पॉजिटिव वे में ही आपको सुनने को मिलेगा।
हम्म
रही बात Congress की, तो दस साल जब लगातार हमने बाहर से समर्थन दिया Congress की यूपीए की सरकार को, तब भी हमने इनके लिए सीट छोड़ी। वो कोई नई बात नहीं है, वो बहुत पुरानी बात है और वो शिष्टाचार है। समाजवादी पार्टी के कुछ अपने नियम है, उस नियम के तहत ही काम करती है।
हम्म
हम हमेशा से इस तरह की राजनीति करने में विश्वास रखते हैं जिससे कि सांप्रदायिक शक्तियों को आगे बढ़ावा ना मिल सके, नंबर एक बात।
हम्म
दूसरी सबसे महत्वपूर्ण बात है कि मोदी जी का एक बयान अभी आपकी टीवी चैनल पे चला कि हम में ही वो कुवत है, हम में ही वो दम है जो हम देश को ऊपर ले जा सकते हैं।
हाँ हाँ
ये बड़ी बात है, इस बात को कहीं से डिनाई नहीं किया जा सकता है।
हम्म हम्म
लेकिन इसका विश्लेषण किस तरह से BJP करेगी?
हम्म
क्या रुपया गिरता जाएगा, देश ऊपर जाता जाएगा? क्या सी बी आई कंफ्यूज होती जाएगी और कंट्रोवर्सी में चली जाएगी और देश ऊपर चला जाएगा?
हम्म
क्या सुप्रीम कोर्ट प्रेस कॉन्फ्रेंस करेगा और देश ऊपर चला जाएगा?
नहीं, आप छोड़िए ना इन बातों को, आप गठबंधन की बात कीजिए, क्योंकि अब तो अब तो मुकाबला मुकाबला एकजुटता के साथ होने का है ना।
देश में महंगाई भ्रष्टाचार बढ़ेगा? नहीं नहीं नहीं, मैं गठबंधन पे हूं। देश जरूरी है ना, राष्ट्रभक्तों के लिए देश की परिभाषा करने की जो आदत है उसको जरूर डिफाइन करना पड़ेगा।
हम्म हम्म हम्म
गठबंधन मजबूत था, है और रहेगा। गठबंधन की नियति जो है वो ये है कि देश में ऐसी सरकार हो जो सबको साथ लेके चले।
हम्म हम्म हम्म
दो पूंजीपतियों को, दो चार ठो उद्योगपतियों की सरकार इस देश के मेरे ख्याल से किसान, गरीब, नौजवान को नहीं चाहिए।
चलिए, मुझे एक बात का जवाब और दे दीजिए। आपने कहा कि अभी आर एल डी के आर एल डी को गठबंधन को लेकर अभी पूरी तरह से पिक्चर क्लियर नहीं है, दो सीटें छोड़ी गई हैं। हम इस पर तो आर एल डी के जो स्पोक्स पर्सन है उनसे हम जवाब लेंगे, लेकिन मुझे बताइए कि आर एल डी को लगभग ये कहा जा रहा है कि दरकिनार आप लोगों ने कर दिया, इसमें बहन जी की ज्यादा भूमिका है या फिर अखिलेश यादव जी की?
इस पे किसी भी तरीके की किसी की कोई भूमिका नहीं है।
हम्म
आपको अड़तीस अड़तीस के बारे में अभी बात हुई है और अड़तीस अड़तीस का मेरे ख्याल से नामांकन हो नहीं चुका है, तो इस तरह की कोई बात कहना अभी जल्दबाजी होगी।
हम्म
और हम तो बड़े दिल वाले लोग हैं, उसमें दो राय नहीं है। आदरणीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी हमेशा कहते हैं कि गठबंधन के नाम पे हम दो कदम पीछे जाने में कभी पीछे नहीं रहेंगे।
चले ठीक है, अब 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 इस पर हम आर एल डी से ही जवाब लेते हैं ना। आर एल डी से अजय वीर सिंह जी हमारे साथ हैं। अजय वीर सिंह जी, अगर दो सीटों पर बात बनती है तो तैयार है आर एल डी?
नहीं अभय जी, देखिए, हमारे नेताजी का पहले भी बयान आया था चौधरी अजीत सिंह जी का, और उन्होंने कहा कि हम इस कोशिश में हैं कि जो धर्मनिरपेक्ष वोटर वोट हैं उनमें बंटवारा ना हो, एक मजबूत गठबंधन उत्तर प्रदेश में बने, और उसके लिए रालोद के सारे नेता हमारे प्रयासरत थे।
अक्षय जी, हाँ
और अभी भी हमें उम्मीद है कि एक ऐसा गठबंधन बनेगा कि जो वोटों का बंटवारा ना हो और मजबूत एक भारतीय जनता पार्टी को एक टक्कर दी जा सके।
हम्म हम्म
ये बात सही है, सब लोग जानते हैं कि पश्चिम उत्तर
सपा बसपा का गठबंधन तो हो गया, उत्तर प्रदेश के लिहाज से यही दोनों पार्टियां सबसे ज्यादा मजबूत हैं।
पश्चिमी उत्तर प्रदेश में सब लोग जानते हैं कि राष्ट्रीय लोकदल की एक ताकत है, एक वोट बैंक उसके पास है, किसान मजदूर उसके साथ हैं, और जो भारतीय जनता पार्टी को उत्तर प्रदेश में हराना जान चाहते हैं वो सब ये मानते हैं कि राष्ट्रीय लोकदल की अनदेखी नहीं की जाएगी।
हम्म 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 हाँ
हमारे नेता अभी भी प्रयासरत हैं और हम ये आशा रखते हैं कि हम गठबंधन में रहेंगे।
हम्म
सीटों की बात हमारी नहीं हुई थी, जयंत चौधरी जी की और अखिलेश जी की लखनऊ में भी मुलाकात हुई थी, सीटों पर कोई बात नहीं हुई थी।
हम्म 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 हम्म
और अब जब ये गठबंधन आगे बढ़ेगा ये आज शुरुआत है एक गठबंधन की।
अड़तीस अड़तीस हो गए छिहत्तर, दो सीटें छोड़ दी रायबरेली अमेठी हो गए अठहत्तर, बस्ती है दो सीटें। क्या कीजिएगा?
अभय जी, राजनीति में संभाव संभावनाओं का खेल होता है।
अक्षय अक्षय हाँ
अड़तीस अड़तीस जो गिनती ये बताई गई है, इनमें ये कहीं लाइन नहीं खिंच गई है कि अड़तीस ही सीट रहेंगी।
हाँ हम्म हम्म
हमारी कोशिश ये होगी और लास्ट तक हम ये कोशिश करेंगे कि हम गठबंधन में रहें, वोटों का बंटवारा ना हो और भारतीय जनता पार्टी को उसका फायदा ना मिले।
हम्म चले ठीक, यानी कि अभी भी आपको कुछ संभावनाएं नजर आ रही हैं। लेकिन डॉक्टर सीमा मलिक जी, आपको नहीं लगा कि देश की सबसे पुरानी पार्टी Congress की हम बात कर रहे हैं, उत्तर प्रदेश के लिहाज से बड़ी मुश्किल घड़ी है Congress के लिए?
देखिए, ऐसा कुछ नहीं है, मतलब अभी पहले आप चुनाव होने दीजिए और उसके बाद क्या होता है वो एक अलग बात है। वो कुछ आपस उनकी कुछ अपनी स्ट्रैटेजी भी हो सकती है, उसके लिए कुछ हम नहीं कह सकते अभी।
तैयारी भी तो होती है ना, एक छात्र एग्जाम देने पहुंचता है तो उसे पता होता है कि वो कितना तैयार है। हाँ
और बेसिकली तो उत्तर प्रदेश की तो कोई बहुत ज़्यादा बड़ी बात नहीं है, वहाँ पर तीन ही पार्टीज हैं जो कि मजबूत हैं और जिनमें से दो एक साथ मिल गई हैं तो BJP अपने बारे में सोच सकती है।
हम्म
तो एक ये बहुत बड़ी चुनौती है BJP के लिए। और चाहे वो जितना भी बोले, आज मैं प्राइम मिनिस्टर का भाषण मैंने पूरा सुना, एक बहुत एरोगेंस था और ये कि बस हम ही हैं और हम ही सब कुछ कर सकते हैं।
जी
और मुझे बड़ा आश्चर्य हुआ सुन के जब उन्होंने बोला कि संवैधानिक संस्थाओं पे हम लोग कुछ कर रहे हैं, ऑपोजिशन वाले कर रहे हैं, कि हर आदमी जानता है कि आज जुडिशरी की और जो भी सी बी आई है और आर बी आई है, उन सबका क्या हाल है, उन संवैधानिक संस्थाओं पे किसने हमले किए हैं, हर आदमी ये बात जानते हैं।
हाँ हाँ हम्म चलिए, आप आप भी वही आरोप लगा रही जो Congress और समाजवादी पार्टी की तरफ से अभी लगाया गया, लेकिन एक गठबंधन के लिहाज से डॉक्टर सीमा मलिक जी, आपको नहीं लग रहा है देश का सबसे बड़ा सूबा जो अस्सी लोकसभा की सीटें रखता है, वहां पर देश की सबसे पुरानी पार्टी Congress जैसी, उसके लिए हालत यह है कि क्षेत्रीय दल उसके साथ गठबंधन को तैयार नहीं हो रहे हैं, ये मुसीबत नहीं है?
जी जी, मुझे बड़ा सुन के आश्चर्य हुआ जैसे उन्होंने बातें करी। जी जी, वो तो उनका अपना कुछ ऐसा कुछ स्ट्रैटेजी भी हो सकती है उनकी, वो मैं नहीं उसमें कुछ कह सकती क्योंकि मैं एक डिफरेंट पार्टी की हूँ, वो तो वो ज़्यादा बेटर बता सकते हैं।
हम्म हम्म
पर ये कहना कि गठबंधन गठबंधन सक्सेसफुल नहीं होगा और अगर नहीं है तो मुझे तो ऐसा लगता था कि उनके सबकॉन्शियस इतने वो डरे हुए हैं और वो जितना भी ऊपर से बोल रहे हैं पर उनको जितना कह रहे हैं कि उन्हें परवाह नहीं है गठबंधन की, पर वो रियली वरिड लग रहे थे इन चीज़ों से कि जो भी है।
हम्म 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 चलिए ठीक, इस इस पर हम रमेश ठाकुर जी से बेहतर तरीके से ज्यादा समझ पाएंगे।
तो।
रमेश ठाकुर जी, दो हज़ार उन्नीस के इस मुकाबले की अगर बात की जाए, BJP वर्सेस ऑल, यानी कि तमाम विपक्षी पार्टियों की हम बात कर रहे हैं, कि अगर ये मुकाबला होता है तो मौजूदा समीकरणों के लिहाज से आपको कौन ज्यादा ताकतवर दिखाई दे रहा है?
देखिए, हम यहाँ पे आज जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है सपा बसपा दोनों की, आज पूरी राजनीति और पूरे देश के जो कैमरे हैं तो उन्हीं की तरफ आज मुड़े हुए हैं।
हम्म हम्म
इतना बड़ा अधिवेशन भाजपा का हो रहा है तो भाजपा हमेशा ये चाहती है कि मुद्दों को जिस तरीके से डाइवर्ट करने की कलाकारी भाजपा लोगों के पास थी, वो कहीं ना कहीं आज मायावती ने करके दिखाया।
हम्म हम्म हम्म।
ये जो आज प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है इसमें सपा का ज्यादा रोल नहीं कहेंगे आप, इसमें सिर्फ और सिर्फ मायावती का रोल है।
हाँ हाँ। बहन जी।
उनको पता था कि आज जो कवरेज और जो अहमियत भाजपा को मिलने वाली है, क्यों ना उनकी जो तंबूत में हम लोग कील घुसेड़ सकते हैं।
हाँ। हम्म हम्म।
उन्होंने पूरे मुद्दे को डाइवर्ट करा, सारे कैमरा, सारे लोगों का ध्यान अपने तरफ आकर्षित करा।
हाँ हाँ।
उनकी जो लास्ट की जो बातें थी, जो कंक्लूजन जो आज होना था, उस पर कहीं ना कहीं पानी फिर गया।
जी। हाँ
अब आ जाते हैं हम गठबंधन के ऊपर।
हाँ।
गठबंधन को लेके हमें इस समय वोटर की स्थिति और वहां पे वोट ऑफ प्रतिशत आंकड़े को समझने की जरूरत है।
हम्म हम्म
बीस प्रतिशत इस समय समाजवादी पार्टी का अपना कैडर बूथ है जो वोटर है, और बाईस परसेंट पे बसपा रुकती है आके।
हम्म। जी। हाँ हाँ।
टोटल आपका हो गया बयालीस परसेंट, इसमें कुछ बड़ा है चौवालीस परसेंट।
Forty forty two. हम्म
जब ये पार्टियां अगर एक हो जाती हैं तो मुझे नहीं लगता अस्सी सीटों में भाजपा इसमें कुछ कर सकती है।
हम्म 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 हम्म
वो ठीक है, अमित शाह कहते हैं कि नहीं तिहत्तर से बहत्तर नहीं हो सकती, चौहत्तर जरूर होंगी।
हम्म
ठीक है, खाली पुलाव पुलाव कहने के लिए और और ये समझाने के लिए बहुत जरूरी है।
हम्म हम्म।
लेकिन जो पांच राज्यों के अभी चुनाव हुए हैं, थोड़ा सा हम पीछे जाएंगे, पांच राज्यों के चुनाव को इन लोगों ने कहा था ये हमारे लिए सेमीफाइनल है।
जी। हाँ हाँ। हाँ हाँ।
ठीक है, सब लोगों ने मान लिया, हम मीडिया वालों ने भी इस चीज को बढ़ा चढ़ा के दिखाया, लेकिन जब धरातल पर जब रिजल्ट आया पूरा विपरीत था।
हम्म हम्म। जी।
इसके बाद भाजपा के लिए कुछ नहीं बचता था। इस तरह की इनकी तैयारी थी तीनों राज्यों के, जो हिंदी पट्टी के जो राज्य थे, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और आ, आ, राजस्थान, इसमें इन्होंने बूथ लेवल पे इतनी बढ़िया इनकी तैयारी थी।
हम्म हम्म हम्म।
उन्होंने सोचा था कि हम ये रिपीट करेंगे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ।
हाँ हाँ। हाँ
सरकार भी गई, उसके बाद में वोट प्रतिशत जो था इनका लगातार गिरता गया।
हाँ। हाँ।
अब ये जो अधिवेशन होता है ये आनन फानन में ये डिसाइड किया गया था, ये कोई पहले का प्रस्तावित नहीं था।
हम्म हम्म।
यहाँ पे ये सिर्फ अपने जो एक लास्ट का खड़ा हुआ जो कार्यकर्ता है,
इन पांच स्टेट्स की जो आपने बात की है, खासतौर पर हिंदी बेल्ट की हम बात कर रहे हैं, छत्तीसगढ़ को अगर छोड़ दें तो BJP कह रही है कि हम नतीजों के हिसाब से तो हार गए, लेकिन वोट ऑफ परसेंटेज के हिसाब से हमारी हार जरूर कही जा सकती है, लेकिन Congress जीती नहीं है। ये दिलासा BJP के लिए माने?
नहीं नहीं नहीं, उनका जो आधिकारिक जो ये आंकड़ा है, ठीक है, उसको आर एस एस ने भी नकार दिया है।
हाँ। हम्म
अभी जो चुनाव हुए थे, पांच राज्यों के चुनाव हुए थे, उससे पहले अगर आपको ध्यान होगा तो एक आर एस एस ने अपने स्तर से एक सर्वे करवाया था यू पी को लेके, उसमें बाईस सीटें बताई थी।
हम्म हम्म। हाँ।
आपके पास पहले बहत्तर तिहत्तर सीटें थी, अब बाईस सीटें बताई है।
हम्म हम्म
अब ये इतने बड़े प्रतिद्वंदी जो आपस में जो मिल गए हैं, हमें नहीं लगता यहाँ पे दिल्ली में बैठ के तो
हम्म। जी। नहीं, ए, एक चीज का जवाब मैं जल्दी से आपसे और जानना चाहूंगा कि एक तरफ तमाम विरोधी पार्टियां कह रहे हैं कि एकजुट होकर मोदी सरकार को सत्ता से उखाड़ फेंकना, और उसके पीछे तर्क ये दिया जा रहा है कि देश का लोकतंत्र खतरे में है, संवैधानिक संस्थाएं खतरे में हैं, लेकिन क्षेत्रीय दल Congress के साथ जाने में इतना डरते क्यों हैं?
नहीं, देखो, Congress की अपनी स्ट्रेटेजी है।
हाँ।
मायावती कभी नहीं चाहेगी Congress के साथ में आए।
हम्म
और ये जो दो सीटें छोड़ी गई हैं सोनिया गांधी और rahulGandhi के लिए, इस पे असहमति है अभी भी।
हम्म हाँ
ये सिर्फ और सिर्फ जिस समय दस साल यूपी की सरकार रही और समाजवादी पार्टी ने अलग से इन्होंने एक समर्थन दिया था, तो उस समय भी चाहे विधानसभा के चुनाव हुए, जो भी छोटे चुनाव हुए थे, इन्होंने उस सीटों को छोड़ा था।
हम्म हाँ
लेकिन मायावती की नजर उन दोनों सीटों पर थी।
हाँ
अब इस इस लिहाज से जो आज जो गठबंधन हुआ है, इसमें मायावती की सहमति नहीं थी कि ये सीटें भी छोड़ी जाएं।
हम्म हाँ
अब दो सीटें इन्होंने छोड़ी हैं, रिजर्व कर दी हैं अब अजीत सिंह के लिए।
जी
मुझे नहीं लग रहा अजीत सिंह दो सीटों पे मानेंगे।
हाँ हाँ
तो अजीत सिंह का अभी एक बयान उनके बड़े नेता का भी आ चुका है, तो उन्होंने कहा इस स्थिति में हमारे लिए विकल्प खुला हुआ है।
जी हम्म चले बिल्कुल बिल हाँ
विकल्प का मतलब जानते हैं एन डी ए, एन डी ए के अलावा आपके पास कुछ नहीं है। लेकिन यहाँ पे ये चीज हमें समझने की, अभी जल्दी कंप्लीट कर दूंगा मैं।
हाँ
अब ये जो चुनौती है वो किसी सियासी दल के लिए नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ आम जनता के लिए है।
हाँ हाँ हम्म
आप क्यों फुटबॉल बनने की कोशिश कर रहे हो?
हम्म विकल्प क्या है?
क्या आपके ऊपर सियासी दलों ने हुकूमत कर ली क्या?
हम्म हम्म
आप कोई जागीर हो? आपको इस समय अपने दिमाग और विवेक से काम लेना है, पार्टी को चुनना है, किसको देना किसको नहीं देना।
हाँ
ये आज जो गठबंधन की जो तस्वीर आ रही है, मुझे नहीं लगता इस गठबंधन की गांठ कब खुल जाए, इसकी कोई ज्यादा कोई गारंटी कोई नेता आज नहीं दे रहा।
हम्म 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 चले बिल्कुल, इसी इसीलिए आज हम इस बहस को चर्चा में लेकर आए हैं कि एक मजबूत गठबंधन उत्तर प्रदेश के हिसाब से अगर सपा बसपा में बनता है, जिसमें अब तक आर एल डी के लिए भी जगह कही जा रही थी, हालांकि अजय वीर सिंह जी ने अभी उम्मीद नहीं छोड़ी है, उनका कहना है कि कुछ भी हो सकता है। हम बात कर रहे हैं मिशन दो हज़ार उन्नीस की, जिसको लेकर चुनावी घमासान छिड़ा हुआ है। सभी राजनीतिक दल अपने अपने दांव चल रहे हैं, किस तरह से लोकसभा चुनाव में फायदा मिले इसको लेकर तमाम पार्टियां अपनी रणनीति तैयार कर रही हैं। BJP के सामने जहां चुनौती है तमाम विपक्षी पार्टियों से निपटने की, तो वहीं विपक्षी एकता को लेकर भी तमाम चुनौतियां हैं। इसी पर हम चर्चा कर रहे हैं। सभी खास मेहमान हमारे साथ बने हुए हैं। मैं अजय वीर सिंह जी आपके पास ही आऊंगा। आपको नहीं लग रहा कि Congress और आर एल डी की हालत एक जैसी हो गई? आप लोग उम्मीद लगा रहे गठबंधन में जाने की और ऐन वक्त पर धोखा हो गया।
नहीं अभय जी, मैंने पहले भी कहा कि कोई धोखा नहीं हुआ। सीट पर हमारी पहले भी बात नहीं हुई थी, गठबंधन के लिए बात हुई थी और वो बात हमारी अभी भी है।
हम्म
अभी हमारे
आज तो प्रेस कॉन्फ्रेंस में कह दिया अड़तीस अड़तीस सीटें सपा और बसपा।
नहीं, अब क्या बचा? अब कहने के लिए बचा तो नहीं।
अड़ अड़
गठबंधन जो होता वो सीटों के लिए तो होता। आपके यहाँ से पांच सीटें मांगी जा रही थी, दो सीटें, दो सीटों पे मुझे नहीं लगता अजीत सिंह इन पे सहमति बना
हम्म हम्म
दो
पाएंगे।
हम्म
दो
इसके बाद तो फिर भागने की स्थिति बन
ठीक है, सुन
दो दो
जाती है।
लेते हैं इनसे जवाब।
सी, दो सीटों का कोई सवाल ही पैदा नहीं होता।
हम्म
बात होएंगी सीटों की, और ऐसा नहीं है कि अड़तीस अड़तीस सीटों पर लाइन खिंच गई है।
हम्म हम्म
अरे मैंने जैसे पहले भी कहा कि राजनीति में संभावनाएं होती हैं।
आज की डेट में तो कम से कम कह सकते हैं प्रेस कॉन्फ्रेंस में ऐलान अगर हो जाता है दो पार्टियों के बीच में कि अड़तीस अड़तीस सीटों पर हम लड़ रहे हैं, दो सीटें छोड़ दी गई हैं, बचती हैं दो, उसके बाद फिर विकल्प क्या बचता है?
नहीं, सी, सीटों के बारे में अभी बातचीत होंगी। हमारे राष्ट्रीय नेतृत्व संपर्क में हैं।
हम्म
जैन जी के और अखिलेश जी की मीटिंग एक हो चुकी है और जहां तक हमारे और ऑप्शन खुलने की बात है, हमारा ऑप्शन कोई भी हो सकता है, लेकिन हम एन डी ए के साथ नहीं जाने वाले।
हम्म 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 हम्म
धर्म सांप्रदायिक ताकतों को हराने के लिए हम धर्मनिरपेक्ष गठबंधन के साथ ही बनेंगे और एन डी ए में हम किसी कीमत पे अपना नहीं जाने वाले।
हम्म यानी ये ये तय कर लिया है कि आप BJP के साथ नहीं जाने हैं, कि एन डी ए का हिस्सा नहीं बनेंगे।
ये ये शत प्रतिशत तय है।
को, अगर Congress की तरफ से आप ऑफर होता है कि आप आ जाइए, हम मिलकर साथ लड़ते हैं।
वो भविष्य में क्या होगा वो देखा जाएगा, लेकिन अभी हम हमें आशा है कि हम इसी गठबंधन के भाग बनेंगे और जो धर्मनिरपेक्ष वोट हैं उनको बंटवारे से रोकने का काम करेंगे।
हम्म मनोज यादव जी कब तक दिलासा देते रहेंगे?
निश्चित रूप से अक्षय जी, राष्ट्र नेतृत्व इस बारे में जल्दी कोई ना कोई रास्ता निकाल लेगा और मेरे ख्याल से बातचीत हो भी रही होगी, इसमें किसी तरीके का कोई संशय नहीं है।
हम्म हाँ
दिक्कत तो उनको है, समस्या तो उनको है जिनको तिहत्तर की चौहत्तर करनी है, बहत्तर नहीं रह जाएंगी। कुछ ऐसा ही बयान आया था, वोट परसेंटेज पे पचास परसेंट से ऊपर का वोट परसेंटेज चाहिए।
हम्म
तो समाजवादी पार्टी और बी एस पी दो पार्टियों का मिलकर दो हज़ार बारह का अगर हम चुनाव परसेंटेज देख ले तो लगभग लगभग पचपन परसेंट से ऊपर का जाता है।
हम्म हम्म
और अगर सीटों को जोड़ लें तो दो सौ चौबीस और अस्सी सीटें हमारी थी दोनों पार्टियों के मिला के दो हज़ार बारह की।
हाँ हाँ
तो हम तो पचपन परसेंट के ऊपर की लड़ाई लड़ने के लिए तैयार बैठे। BJP बताए कि वो इक्यावन कैसे पहुंचेगी जब हमारी लड़ाई पचपन पे है। ये समस्या उनके लिए, आर एल डी को लेकर बहुत ज्यादा कोई कंफ्यूजन नहीं है।
लेकिन दो हज़ार बारह के बजाय अब तो दो हज़ार सत्रह के लिहाज से आकलन होगा ना मनोज यादव जी, या अपनी सहूलियत के हिसाब से दो हज़ार के बारह के नतीजों को आप मान रहे हैं?
अगर सत्रह का करेंगे तो नौ भी हमको याद आएगा।
नहीं,
देखिए अच्छा जी, हर गाड़ी में अगड़ा गैर भी होता है, पिछड़ा गैर भी होता है, तो कुछ बैक रिवर्स भी तो जाएगा, रिवर्स बैक में भी तो हमारे तमाम सारे मतदाता जाएंगे।
हाँ हाँ नहीं तो आज ये कहने की स्थिति में है, जैसा अजय वीर सिंह जी उम्मीद इस बात को लेकर अभी भी उन लगाए हुए हैं कि अड़तीस अड़तीस सीटों में लकीर खींची नहीं है।
अब देखिए अजय वीर सिंह जी का मैटर कोई प्रॉब्लम वाला है ही नहीं है, इस इस बात को लेके कोई दिक्कत नहीं है।
हाँ हाँ
ये होमवर्क है BJP के लिए।
हाँ
अब हो सकता है कैरेट लटकाने की कोशिश करें एन डी ए के तमाम सारे नेता, हो सकता है फोन करने का प्रयास भी कर रहे हो कि आर एल डी से किसी तरह बातचीत कर लो, किसी तरह कर लो, किसी तरह कर लो।
हम्म
ये इनके लिए होमवर्क है, इनसे पता चल जाएगा कि कितने मजबूत हैं आदरणीय मोदी जी की किन किन दलों को वो ले सकते हैं।
हाँ
बाकी हम तो छोटे दल हैं ही हैं और हम हमको लेके बहुत ज्यादा फ्रस्ट्रेशन में ना BJP को आना चाहिए ना अन्य किसी दल को आना चाहिए।
हम्म नहीं नहीं तो ये एक्सपेरिमेंट के लिए आर एल डी को छोड़ दिया क्या मनोज यादव जी?
हम तो छोटे दल हैं, हमारी सांप छछूंदर वाली स्थिति है जी।
ये एक्सपेरिमेंट के लिए आर एल डी को छोड़ दिया क्या?
नहीं नहीं नहीं, कोई छोड़ा नहीं, मैं कह रहा हूं वो तब तक होमवर्क कर लेना BJP के लोग।
नहीं, मुझे अच्छा इतना बता दीजिए कि कि अजय वीर सिंह जी ने जो भरोसा भी जाहिर किया, सर मेरी आवाज पहुंच रही क्या आप तक?
BJP के लोग हो सकता है उन किसी ना किसी तरीके से कैरेट लटकाने की कोशिश करें जी।
हम्म जो अजय वीर सिंह जी भरोसा जता रहे हैं कि अड़तीस अड़तीस सीटों का भले ही आज ऐलान कर दिया हो, लेकिन ऐसी कोई लाइन नहीं खींची कि अड़तीस अड़तीस पर ही सपा बसपा लड़ेंगी, तो आप लोग कुछ कम सीटों पर भी जा सकते हैं, हिस्सेदारी बढ़ा सकते हैं क्या आर एल डी की? है कुछ संभावना भी?
निश्चित रूप से राष्ट्रीय नेतृत्व इस बात को तय करेगा और राष्ट्रीय नेतृत्व लगातार इस बात को कहता आ रहा है कि हम इन शक्तियों को हराने के लिए किसी भी तरीके का फैसला लेने में कभी कोई संकोच नहीं करेंगे। अच्छा ये बताइए, एक भी सीट नहीं थी, एक भी सीट नहीं आर एल डी की थी, किस तरीके से एक लोकसभा सदस्य गया।
चलिए ठीक। हम्म हम्म हम्म
और एक तो सबसे बड़ी बात तो यह है कि पूरे उत्तर भारत में इकलौती वो सदस्य हैं जो मुस्लिम है और रिप्रेजेंटेशन कर रही है लोकसभा में उत्तर भारत का।
हम्म हम्म
कोई भी किसी भी राजनीतिक दल का कोई भी मुस्लिम प्रत्याशी नहीं पहुंचा। तो इस तरह की कोई चीज नहीं है।
हाँ हम्म
समाजवादी पार्टी बड़े दिल के थे, हैं और रहेंगे और उसी के आधार पर राजनीति करते हैं हम।
शबनम पांडे जी, BJP के लिए ये कितना खतरा है यूपी में, क्योंकि सपा बसपा की बात की जाए तो अगर ये दोनों पार्टियां मिल जाती हैं तो BJP की मुश्किलें बढ़ना तय है, क्योंकि इसके नतीजे हम लोग इससे पहले उपचुनाव में देख चुके हैं। तो अब इसको लेकर क्या रणनीति रहेगी? आर एल डी से भी संपर्क कर रहे हैं क्या आप लोग?
देखिए अक्षय जी, BJP के लिए ये क्षेत्रीय पार्टियां कभी भी चुनौती नहीं रहेंगी।
हम्म
वो ठीक है, उपचुनाव ये जीत लिए हैं, लेकिन इनका जो हश्र हमने आगे चुनाव में किया ये इन्हें भी मालूम है और ये अपना वोट परसेंटेज वही गिन रहे हैं। लेकिन इनके शासनकाल में लंबे समय तक BJP, बीएसपी और एस पी दोनों ने उत्तर प्रदेश में शासन किया और जनता को पता चला कि क्षेत्रीय दलों को जिता के लाने का क्या हश्र होता है, कि केवल दंगे, केवल मर्डर, केवल किडनैपिंग, और वो कहते हैं हम दलितों पिछड़ों के साथ, और आप बार बार देखते हैं दलितों, पिछड़ों, किसान, युवाओं, सबका इन्होंने ये हश्र कर दिया कि सब भुखमरी की स्थिति में आ गए।
हम्म हम्म हम्म
और जब Congress भी इनके साथ रह रही थी तो Congress ने भी सत्ताईस साल यूपी बेहाल का नारा लगाया था, लेकिन बाद में सत्ता के लोभ में इनके साथ किया था।
हम्म
आज आर एल डी भले इनके साथ जाए, सभी दलों को आप देख रहे हैं, चाहे राष्ट्रीय दल हो चाहे क्षेत्रीय, सबको खौफ केवल मोदी जी की है और किसी की नहीं। और खौफ सत्ता में आने के लिए ये हमें सांप्रदायिक कहते हैं, पर आप, मैं इनसे प्रश्न करती हूँ, जो दल सामाजिक और आर्थिक बेसिस पे आरक्षण देने की बात करती है अगड़ों की, और उसमें किसी को भी छोड़ती नहीं है, चाहे वो मुस्लिम समाज के लोग, ईसाई समाज के हो, अगड़े सब आर्थिक इस पे करती है, जाति और धर्म के नाम पे नहीं, उसको ये सांप्रदायिक कहते हैं।
हम्म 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 हम्म
और जब ये जाति के नाम पे पॉलिसीज बनाते हैं और धर्म के नाम पे, तो ये सांप्रदायिक नहीं किया।
चलिए, यानी ये तमाम मुद्दे जो आप गिना रही हैं ये ये आप लोगों के लिए आने वाले चुनाव में मुफीद साबित हो सकते हैं।
जनता जानती है ये किसी के नहीं है, क्षेत्रीय दल बस अपना घर भरते हैं।
हम्म
तो जनता क्षेत्रीय दल से अब इन, इनका मोह खत्म हो गया है और ये राष्ट्रीय दल में BJP को ही साथ देगी।
चलिए ठीक ठीक है, मैं आपके पास दोबारा आऊंगा। वी एस दुबे जी, ये क्षेत्रीय दल जिनमें जैसे हम सपा बसपा की बात तो कर रहे हैं, हम अगर दीदी की बात कर लें, पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री की भी, क्या क्षेत्रीय दलों को लगता है कि मजबूत सरकार के बजाय मजबूर सरकार हो तो उनकी ताकत बढ़ी रहेगी, इसीलिए साथ नहीं आना चाहते?
देखिए, ये भाजपा का आकलन हो सकता है, Congress का आकलन नहीं है। इस पे मैं कोई ज़्यादा बात विवाद नहीं चाहूँगा।
हम्म
कि भाजपा अपने से मजबूत किसी को नहीं समझता और इसका कारण ये है कि वो देश से भी ज्यादा मजबूत समझता है।
हम्म
भाजपा एक ऐसी पार्टी है जो संविधान से भी ऊपर समझती है। भाजपा और आर एस एस आज तक तो इन्होंने तिरंगा का आदर नहीं किया। आर एस एस के क्वार्टर में आज तक तिरंगा नहीं फहराते ये लोग।
चलिए, ये कहाँ दूसरी बातों में उलझा रहे हैं आप, मुझे बताइए फिर वजह क्या है कि आप लोगों से दूरी बनाने के पीछे दूरी की वजह क्या है?
ये तो भगवा वाले, इनको खुद पता है कि देश से भी ऊपर अपने आप को समझते हैं, तो क्षेत्रीय पार्टी को सम्मान कहां से देंगे?
नहीं, मुझे दुबे जी ये बताइए ना सर, मुझे ये बताइए, मुझे ये बताइए कि उत्तर प्रदेश में अस्सी सीटें हो गई, पश्चिम बंगाल अगर आप देख लें, बिहार देख लें
Congress एक ऐसी पार्टी है जो क्षेत्रीय पार्टी की,
Congress ऐसी पार्टी हो गई है जो आजादी की लड़ाई लड़के उसको कैश कराती है, न राष्ट्रपिता के आदर्शों पे चलती है न किसी और आदर्शों पे।
जहां पर चालीस सीटें हैं, महाराष्ट्र जहां पर देख लें वहां पर एन सी पी के साथ आप लोग जा रहे हैं जरूर, लेकिन बड़े राज्यों में जहां पर लोकसभा की ज्यादा सीटें हैं, अगर वहां पर Congress अपनी मजबूत उपस्थिति नहीं दर्ज करा सकती अकेले दम पर, तो मजबूरी है कि क्षेत्रीय दलों का साथ लेना पड़ेगा।
देखिए मैं मान देखिए मैं मानता हूं मैं मानता हूं कि कुछ ऐसे राज्य राज्य हैं, हकीकत को मानना बहुत अच्छी बात होती है, वहां हमारी शक्ति बहुत हम मजबूत नहीं है, तो वहां हम क्षेत्रीय दलों से बहुत ऐसे स्टेट हैं जहां क्षेत्रीय दलों से ऑलरेडी गठबंधन है।
क्षेत्रीय दल साथ आने को तैयार नहीं है, फिर मुकाबला कैसे कीजिएगा? हाँ हम्म हम्म
ये महाराष्ट्र में एन सी पी से है हमारा, और बंगाल में भी वहां वामपंथी हैं और ममता बनर्जी हैं, कहीं ना कहीं वो रास्ता निकाल लेंगे हम।
हाँ
रही बात आपको आर जे डी के साथ हमारा बिहार में है, यू पी में आप अभी आज का आकलन देख रहे हैं, दो हज़ार सत्रह का आकलन दे रहे हैं, लेकिन दो हज़ार नौ में आप देखेंगे अकेले हम चुनाव लड़े थे, बाईस सीट जीते थे और अठारह सीटों पे हम सेकेंड स्थान में थे।
हम्म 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 सर वो दो हज़ार बारह तक जा रहे हैं, आप दो हज़ार नौ तक जा रहे हैं, दो हज़ार चौदह की बात क्यों नहीं करते, दो हज़ार सत्रह की बात क्यों नहीं करते?
तो दो हज़ार दो हज़ार नौ को हमारी एक यू पी के लिए, ये यू पी के नहीं, मैं फिर मैं वही उसी बात रहा हूं, यू पी में यू पी के बारे में
सवाल तो एक्सपीरियंस आपको लेना है तो जो लास्ट टाइम
आपकी स्थितियां बहुत बदल गई
विशेष
इलेक्शन था उससे लेना
हैं, बहुत बदल
विशेष
पड़ेगा ना।
गई हैं परिस्थितियां।
रूप से विशेष रूप से विशेष रूप से मैं बताना चाहता हूं, हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष माननीय rahulGandhi जी ने तीन दिन पहले प्रेस बंधुओं को बता दिया कि हमारी एक रणनीति है, चूंकि वो रणनीति मैं मीडिया के सामने भी डिस्क्लोज नहीं कर सकता, हमारी एक रणनीति, उस रणनीति पे मैं यू पी में हम आगे चुनाव लड़ेंगे और बहुत मजबूत मजबूती से लड़ेंगे और मिशन सिर्फ एक होगा, BJP को हराना।
रमेश ठाकुर जी। हम्म हम्म हाँ हम्म हम्म चले, वो रणनीति भी दिख जाएगी, लेकिन रमेश ठाकुर जी, रमेश ठाकुर जी, Congress के लिए एक दिक्कत ये आपको नहीं लग रहा है कि Congress को लग रहा है कि उसकी ताकत, वो अपनी ताकत को तमाम विपक्षी पार्टियों में भी देख रहा है कि जो दूसरी पार्टियां हैं उसमें भी अपनी ताकत को जोड़कर देख रहा है, ये ये नुकसान है Congress के लिए?
नहीं, ये आपकी गलत बात है। ये मैं बात कदापि नहीं मानता कि हम अपनी पार्टी, अब Congress इतना सक्षम है कि अपनी
नहीं नहीं, इसमें इसमें दो बातें हैं।
ठीक है, ठीक है सर, दो दो सीटों के लायक रख, समझा सपा बसपा ने।
ताकत तो अपनी पार्टी के अंदर देखता है। सवाल किसने, कोई समझे हमें दो क्या चाहे चाहे दो सौ का समझे,
हम्म
अब आप सुनो,
हमें उससे क्या लेन देना है।
ठीक,
जो हमारी रणनीति है
अब इसमें इसमें इसमें
हाँ चले ठीक ठीक, अब तक रणनीति की बात नहीं कर रहे थे ना, अब रणनीति की बात हो गई जब प्रेस कॉन्फ्रेंस हो गई, सीटों का ऐलान हो गया।
कि हम दो पे जीतना चाहते हैं कि अस्सी पे जीतना चाहते हैं, वो हमारी रणनीति है, तो उससे हमें क्या लेन देना। वो उनकी बी एस पी और समाजवादी के प्रेस कॉन्फ्रेंस है, उससे Congress का क्या लेन देना।
मैं आऊंगा सर, लेना देना तो सब जानते हैं ना कि लेना देना क्या था। रमेश ठाकुर जी ठीक है,
अगर वो दो, जब BJP अगर दस सीटें छोड़ जाती है तो BJP से अलायंस मान लेंगे।
हम्म
नहीं, ये
अगर
रमेश ठाकुर जी,
दोनों
BJP देश में नहीं,
हम्म
पार्टियां दोनों पार्टियां अगर Congress के साथ में आती तो
अगर BJP में नहीं,
जी
लेना देना होता।
बहुत बहुत, अगर
अब सुनो मेरी बात, सुनो।
ठीक
अब अब
BJP अगर दस सीटों पर चुनाव नहीं लड़ाती है
दुबे जी, ठीक है, हो गया
अब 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 सुनो,
तो उसके
हो गया ना सर,
अब
मतलब उससे गठबंधन
छोड़िए BJP को।
अब अब
तो नहीं हो गया।
आप तालमेल तो दूसरे दलों के साथ करने जा रहे थे ना BJP को हराने के लिए।
देखो देखो जिस हाँ देखो देखो जिस तरीके से तीन राज्यों में Congress ने कमबैक किया है, ये संजीवनी है Congress के लिए।
हम्म जी हाँ हाँ
इसके बाद में Congress के अंदर एक ऊर्जा तो आई है, ये हमें मानना पड़ेगा।
हाँ हाँ
लेकिन हाँ, यूपी को ये साधना चाह रहे थे किसी भी तरीके से अखिलेश उनके साथ में आ जाए, लेकिन अखिलेश का जिस तरीके से आ, पीछे हटना, तो ये कहीं ना कहीं Congress को पीछे धकेलने का काम करता है, क्योंकि यूपी की कुछ सीटें ये लोग चाह रहे थे कि हमारे पाले में आए, किसी भी, चाहे गठबंधन के तौर पे हो चाहे सेपरेट हम आ जाएं।
हम्म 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 हाँ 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 हाँ
लेकिन अब दो सीटों का इन्होंने जिस तरीके से गैप छोड़ा है, मुझे नहीं लग रहा देश की इतनी बड़ी पार्टी जो दो सीटों पे माने लाचारी और बेचारी को लेके ये लोग चुनाव नहीं लड़ सकते, इससे बेटर है तो सेपरेट आके चुनाव लड़ लें।
जी हाँ हाँ
लेकिन पूरे अगर देश की स्थिति को हम देखें तो Congress की अब कुछ जगहों पे एक मजबूत पकड़ सामने निकल के आई है, क्योंकि अब जनता के साथ में विकल्प क्या बचता है।
हाँ हम्म हम्म हाँ
क्षेत्रीय पार्टी को तो ये लोग किसी को वोट दे के कोई पीएम बना नहीं सकते हैं, तो अल्टीमेटली आना तो पड़ेगा राष्ट्रीय ही पार्टी के पास।
हाँ हाँ हाँ
राष्ट्रीय पार्टी के तौर पे ये Congress ही आ जाती है।
हाँ
अब Congress जिस तरीके से क्षेत्रीय दलों के साथ लेके चल रही है, जो इन्होंने दो हज़ार चौदह में अब BJP के लोग बोल रहे थे कि नहीं नहीं हमें तो आ, किसी की जरूरत ही नहीं है, जिस तरीके एरोगेंसी आज हमें पीएम मोदी के शब्दावली में देखने को मिली, ये पूरी बदली हुई शब्दावली है, ये हमने पहले नहीं देखी थी।
हम्म हाँ हाँ हाँ
लेकिन उस समय आपको चौवालीस पार्टियों को साथ लेना पड़ा, उसमें से सोलह पार्टियां अलग चली गई हैं।
हाँ हम्म एक गठबंधन, एक मौके का गठबंधन, इसमें कुछ डिफरेंस तो होता ही है, लोग समझते नहीं होंगे।
अब कहीं नहीं नहीं देखो, भाजपा ने कभी नहीं चाहता था, चाह रही थी कि हमसे कोई टूट के बाहर निकले।
हम्म
अब जिस जिस तरीके से रामविलास पासवान का अलग राग अपनाना, कुशवाहा का अलग राग अपनाना, वो तो बाहर ही चले गए।
ठीक हाँ
अब BJP में इनके साथ में पीस पार्टी, राजभर पार्टियां, ये दोनों पार्टियां समय आते दो एक महीने में खबरें हमें देखने को मिलेंगी, ये एन डी ए से अलग हो गई।
हाँ हाँ हम्म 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 नहीं तो इनके पास देखिए, अभी तक जो बातें आ रही थी उसमें ये था कि सीटों को लेकर खींचतान है और चुनाव से पहले सहयोगी दलों के साथ इस तरह की स्थितियां बनती हैं।
अब ये जो दो सीटें मिली, अगर
अब आपको लग रहा है कि जो सपा बसपा के गठबंधन के बाद अब जो तल्ख बयानबाजी राजभर जी की तरफ से या फिर अपना दल की तरफ से भी आई थी, अब वो थोड़ी कम पड़ेंगी?
बिल्कुल पड़ेंगी, देखो क्लियर हो गई है, तस्वीर साफ हो गई है।
हाँ हाँ
यहाँ पे समाजवादी पार्टी सेपरेट तौर पे अगर पीसी करती तो उसमें कहीं ना कहीं गुंजाइश गुंजाइश थी, लेकिन यहाँ पे मायावती ने बैठ के जिस तरीके से घोषणा करी है, अच्छा जी हमें को पता होगा क्योंकि मायावती कभी भी अपने पत्ते नहीं खोलती है, आखिर तक अपने पत्ते नहीं खोलती है, ना मीडिया को कुछ पता चल पाता है, ना उनके नेताओं को कुछ नहीं पता चल पाता है कि आखिरी कमरे में बैठ के रणनीति पार्टी के लिए बनाई तो बनाई क्या जा रही है।
हाँ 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 हम्म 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 जी जी हाँ हाँ हम्म हम्म
अब इस समय भी आज आपने देखा होगा पीसी में तो अखिलेश यादव को तो हमने बोलते हुए खूब देखा है, उनके हाथ में भी पर्चा था, ये देखिएगा ये स्थिति आ गई है आज, पर्चे में देख के बोला जा रहा।
हम्म आज पढ़ते हुए हम्म हम्म हम्म
उसके बाद में अगर आपने देखा होगा तो मायावती इशारा कर रही है, इशारा साफ है कि ज्यादा मत बोलो, जितना मैंने कहा उतना ही बोलो।
हम्म जी हाँ हम्म
तो देखिए इतनी लाचारी आज हमें पार्टियों के अंदर देखी जाती है। आप युवा सी एम रह चुके हैं, हाँ।
यानी अस्तित्व बचाने की लड़ाई है मान रहे विपक्षी दलों के सामने।
और उसके बाद में देखो सबसे बड़ी बात, एक बात अक्षय जी मीडिया में साफ सामने नहीं निकल के आ पा रही है, गठबंधन को लेके जिस तरीके से बातें और चीजें बहुत सारी हुई जा रही हैं, तो इन दोनों का जो गठबंधन हुआ है तो मायावती का कहीं ना कहीं अपने को पीएम कैंडिडेट के लिए सहमति बनी होगी।
ठीक, हाँ हाँ जी, हाँ हम्म
अगर अगर हाँ अगर अगर इसमें इसमें अगर अस्सी सीटों में चालीस बयालीस भी अगर सीटें ये लोग ले आते हैं ना, तो ये जो Mahagathbandhan बन रहा है ना उसके ऊपर दबाव बना सकते हैं।
अखिलेश यादव ने वो तो आज प्रेस कॉन्फ्रेंस में इशारा साफ दे दिया ना। हाँ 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 हम्म हम्म चले ठीक, डॉक्टर सीमा मलिक जी,
जी हमारे पास इतनी सीटें हैं और हमें पीएम के लिए कैंडिडेट घोषित करो, तो ये स्थिति बन सकती है बाद में।
ठीक है ठीक है। सीमा मलिक जी, मायावती जी में पीएम की संभावनाएं दिखती हैं आपको?
देखिए, मैं तो ये कहूँगी कि इस समय किसी में भी संभावनाएं देखना, पहले हमें चुनाव लड़ना चाहिए। हमारे नेताओं ने भी ये बात बोली है कि पहले हमें सम संभावनाएं तो बहुत लोगों में होती हैं, सम, नहीं इस सवाल से इसलिए हम डर, डर, वो करते हैं क्योंकि हम हम लोग को, अगर मैं तो मोदी जी के बारे में भी ये बात कहती हूँ कि आज उनको उनको अगर उनको ऐसा लग रहा था, उन्होंने ऐसा बोला कि शायद मैं जहाँ जाता हूँ वहाँ पर वोट्स मिल जाते हैं, तो ऐसा कुछ नहीं होने वाला है।
नहीं, इस इस सवाल इस सवाल के जवाब से आप लोग इतना बचते क्यों हैं? हम्म हम्म
अगर उनको पहले जनता उनके मैनिफेस्टो को देखेगी, उन्होंने क्या काम किया ये देखेगी, तो हम लोग हम एक पहले एक अच्छा हम अच्छी स्ट्रैटेजी पे एक काम करें, एक नीतियों पे, एक मुद्दों पे हम चुनाव लड़ते हैं।
हम्म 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 अब तो लगभग लगभग जिन मुद्दों की बात कर रही हैं, इन मुद्दों की तो बात ही नहीं हो रही।
अब फेस फेस के ऊपर चुनाव लड़ने की कोई बात नहीं होती। और ये एक इसका कोई देखिए, जिसका ज्यादा जनाधार होगा, जिसकी ज्यादा सीट्स आएंगी।
विपक्षी एकता के पास एजेंडा सिर्फ इस बात का नजर आ रहा है। डॉक्टर सीमा मलिक जी, आपको नहीं लगा कि विपक्षी दलों के पास एकजुटता का एजेंडा सिर्फ इतना है कि मोदी को हटाना है, इसके अलावा कोई विजन नहीं है कि आप आएंगे सत्ता में तो क्या करेंगे?
जी नहीं, ये नहीं है। लोकतंत्र को बचाना है, संविधान बचाना है, लोकतंत्र बचाना है, एक जो देश में जो गलत चीजें हो रही हैं उनको रोकना है, इसके लिए भी लोग साथ में आए हैं।
हम्म हम्म
कई बार बहुत जी जी
मायावती में पीएम का चेहरा दिखता है? पीएम का चेहरा दिखता है मायावती में या ममता बनर्जी में?
नहीं, देखिए ये ये तो मुझे क्वेश्चन ही अजीब सा लग रहा है कि वो तो एक बात की बात है, किसकी कितनी सीट्स आती हैं।
हम्म
सभी बहुत लर्नेड लीडर्स हैं, सभी अपने अपने स्ट्रॉन्ग लीडर्स हैं, सब स्ट्रॉन्ग लीडर्स हैं, तो
मनोज यादव जी की पार्टी को दिखता है ना। मनोज यादव जी, बहन जी में तो चेहरा आज अखिलेश जी को दिख ही रहा है, इससे पहले भी वो इस तरह का बयान दे चुके हैं कि बहन जी में संभावनाएं हैं, और उन्होंने तो जिक्र किया कि यूपी से देश को कई प्रधानमंत्री अब तक मिले हैं, एक और मिल जाएगा तो बुरा क्या है।
ये तो
देखिए, भारतीय लोकतंत्र में सभी को और खासकर राजनीतिक दल के प्रमुख जो भी हैं
सभी को
हम्म
और तमाम सारे नेताओं को प्रधानमंत्री बनने का हक है और वो हक के तहत कोई भी प्रधानमंत्री बन सकता है।
हाँ
वो तो समय के बाद की बात है, लेकिन ये सत्य है और कटु सत्य है और बिल्कुल महासत्य अगर कह लीजिए तो है कि प्रधानमंत्री जो बनेगा वो उत्तर प्रदेश से ही बनेगा, इसमें किसी तरीके का कोई संशय नहीं है।
हम्म हम्म
अब जिसको संशय हो कि कौन बनेगा, किसके बनेगा, कौन जीतेगा, कौन नहीं हारेगा, ये सब काल के गाल में है और वो सामने पता चल जाएगा।
हाँ हम्म
अभी रमेश ठाकुर जी का विश्लेषण मैं सुन रहा था, निश्चित रूप से वो बड़े पत्रकार हैं और अच्छे से विश्लेषण हर बात का करते हैं, लेकिन मुझे थोड़ा सा उनकी बात से सुन के मुझे हास्यप्रद लग रहा है।
हाँ
हास्यप्रद ये लग रहा है कि समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जी कागज पढ़ रहे हैं, बेबस है, लाचार है।
हम्म
अरे कम से कम आप छोटे छोटे राजनीतिक दलों के राष्ट्रीय अध्यक्ष का विश्लेषण करते हो, मोदी जी का स्क्रीन पे चल रहा है, मुस्कुराहट गायब है।
नहीं मनोज यादव जी, आज आज आ, ये, ये इसमें गलत कुछ आप नजर आ रहा है क्या?
मुस्कुराहट मोदी जी की गायब है।
मनोज यादव जी, इस इसको दिल पर मत लीजिए ना,
बहनों भाइयों, बहनों भाइयों,
जी, पहले
क्योंकि इससे
कहाँ गए बहनों
पत्रकार को
पहले ऐसा देखा नहीं कि अखिलेश जी सामने आए हों, अगर प्रेस को संबोधित कर रहे हैं तो उन्होंने कोई पोथी पत्र
भाइयों? उनसे भी तो टिप्पणी ले लीजिए, थोड़ा सा पूछ लीजिए कहाँ है मुस्कुराहट। यो
देखिए, असली
निकाला हो।
अरे वो
अब तक
पत्रकारिता तो सत्ता
जुमले जुमले
बेबाक तरीके से बोलते थे।
सत्ता में जो इस समय सत्तारूढ़ है उनको
बोलने वाले राष्ट्रीय
आज
पहले देखना चाहिए।
अध्यक्ष जी जो तो हंसते हंसते कहते थे अब किल मैं ये कर दूंगा, उनकी हंसी कहाँ है?
आप
उनका विश्लेषण कर दीजिए।
मनोज यादव जी, आपको लग रहा है कि आप इधर उधर
हाँ, निश्चित रूप
जरूरत से ज्यादा परेशान लग रहे हैं,
भागेंगे और आप आपको भागने दूंगा मैं।
से हम घबरा जाते हैं,
मनोज यादव जी,
जरूरत से ज्यादा परेशान लग रहे हैं
हम अपनी जनता को मैसेज देने के लिए अगर कागज से पढ़ लेते हैं।
आपको लग रहा है कि आप दाहिने बाएं भागेंगे, मैं आपको जाने दूंगा।
और अपने गठबंधन की बात नहीं करते कभी भी।
देखिए, हम कहीं भागने वाले नहीं, हम नीरव मोदी नहीं है कि अब की बार मोदी सरकार के नाम पे भाग जाए पैसा लेके।
सर मुझे ये बताइए तो, सर सुनिए तो सुनिए तो, अच्छा कुछ रमेश ठाकुर जी ने कुछ गलत कहा क्या?
हम नीरव मोदी और ललित मोदी थोड़ी नहीं हैं।
मनोज यादव जी, रमेश ठाकुर जी ने क्या गलत किया, क्या गलत कहा?
नहीं, रमेश ठाकुर जी का विश्लेषण करने का अगर अंदाज है क्षेत्रीय दलों पे, तो थोड़ा सा प्रधानमंत्री जी का विश्लेषण कर दे और बड़े पत्रकार हो जाएंगे।
सर ये विश्लेषण आज देश के तमाम लोगों ने किया होगा जिन्होंने अखिलेश जी को प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए देखा होगा, सुना होगा।
जब कोई पत्रकार, कोई सामाजिक कार्यकर्ता बड़े नेताओं पे टिप्पणी करता है तो निश्चित रूप से वो बड़ी बड़ी पोजीशन पे पहुंचता है।
मनोज यादव जी, सर ये कोई अपराध नहीं है, ये कोई अपराध नहीं है, ना कोई गलत काम अखिलेश यादव ने कर दिया, लेकिन ये अंदाज में दिखे नहीं है ना, इसलिए स्वाभाविक है कि सवाल आ जाते हैं।
मनोज जी, किसी और चैनल पे शायद हम लोग साथ में ही थे, बात कर रहे थे इस मुद्दे को लेके, लेकिन वो ना चैनल पे डिस्क्लोज नहीं करना।
अरे तो शादी वाले दिन साहब तो सब अच्छे अच्छे बहुत सारे लोगों को मैंने देखा है चुपचाप जयमाला की पोज में बैठते हुए।
ये देखिएगा, मैं और आपके राष्ट्रीय अध्यक्ष हम बंद कमरे में बैठे हुए थे,
तो निश्चित रूप से हर दिन महत्वपूर्ण होता है, ऐतिहासिक दिन था, दो
हम्म
वो सारी चीजें इसकी अगर चाहो तो मैं बता सकता हूँ यहाँ पे।
बड़े नेता एक मंच पे थे, सहज असहज होना बहुत
नहीं नहीं
वो वो आपकी ठीक है, गठबंधन में बंधे हो, आपके पास हाथ बंधे हुए,
नॉर्मल सी बात है। इसमें किसी तरीके की टिप्पणी करना
हम्म
खुलासा नहीं कर पा रहे हो, लेकिन ये जरूर मानोगे आप लोगों ने
कि वो पढ़ के बोल रहे हैं, जनता तक मैसेज देना है, तो निश्चित रूप से।
सर ये कोई अपराध नहीं है, क्योंकि अब तक बहन जी को तो हमेशा लोगों ने देखा कि वो
मायावती को पीएम घोषित कर दिया।
रमेश जी, मैं आपको एक लाइन में बता दूं,
पढ़कर ही बोलती थी, लेकिन
जी
इसी पैनल के बारे में बता दे रहा हूं,
आज हम्म
हाँ
सुनिए एक मिनट रमेश जी, मैं
हम्म
जी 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 जी
छोटा सा एक समय लूंगा। अच्छे जी एपीएन के शानदार एंकर हैं, इसमें दो राय नहीं है, लेकिन फिर भी अच्छे जी को अगर सामने स्क्रीन में नहीं पढ़ते हैं तब भी दो कागज लेके बैठना पड़ता है, क्योंकि उनको क्या फीड करना है, क्या कब बोलना है, कौन सा पॉइंट राइज करना है, वो लिख के लाना पड़ेगा।
हम्म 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 सर लेकिन हम सवाल तो तब पूछेंगे जब अगर हम ऑन एयर है, तब अगर वो कागज दिखा रहे हैं, ऑन एयर अगर कागज दिखाकर पढ़ेंगे तब फिर सवाल उठेंगे ना।
क्या ये थोड़ी नहीं है कि अच्छे जी अच्छे एंकर नहीं है। ये निश्चित रूप से एक तैयारी की बात है, कोई डर नहीं है,
और आज कुछ ऐसा ही हुआ, इसको आप कोई गलत काम नहीं किया अखिलेश यादव ने, कोई कोई गलत काम नहीं अखिलेश यादव जी ने किया है।
कोई फर्क नहीं पड़ता इस बात का। जनता को सही मैसेज जाना चाहिए, चाहे पढ़ के जाए चाहे बिना पढ़े जाए, कोई फर्क नहीं पड़ता इस बात का।
अच्छी बात है, पढ़ लिख कर बोला जाए तो ज्यादा बेहतर है। लेकिन
अरे मोदी जी तो सारे भाषण ही अपने डेस्क पे बैठ के कंप्यूटर में चला करता है, वही बोलते हैं।
चलिए आप चीजों को दूसरी तरफ ले गए, हम वापस आते हैं, इतना घबराने की जरूरत नहीं है।
तो क्या Narendra Modi को आता नहीं है क्या कुछ?
देखिए अभी अजय वीर सिंह जी काफी आश्वस्त हैं, अभी अजय वीर सिंह जी काफी आश्वस्त हैं कि वो जाना आप लोगों के साथ ही जाते हैं, उन्हें लगता है कि सपा बसपा के साथ जाना सबसे ज्यादा बेहतर है और इसीलिए उनका भरोसा अब तक टूटा नहीं है।
नहीं, मैं नहीं घबरा रहा हूं, मैं परेशान ये हूं कि एक तरफा विश्लेषण क्यों होता है भाई।
भले ही प्रेस कॉन्फ्रेंस हो गई हो, सीटों का बंटवारा हो चुका हो, लेकिन एक बार फिर मैं आपसे जानना चाह रहा हूं कि क्या वाकई में दो सीटों से बढ़ाकर कुछ देखने को गणित मिल सकता है क्या? और इसमें क्या ऐसा हो सकता है कि अड़तीस अड़तीस की बजाय छत्तीस छत्तीस हो जाए या छत्तीस सैंतीस हो जाए?
नहीं, देखिए, मैंने भी ये बात सबसे पहले कही और इसलिए उस पर ज्यादा बहुत टिप्पणी मैं इसलिए नहीं कर सकता क्योंकि फैसला राष्ट्र नेतृत्व को लेना और राष्ट्र नेतृत्व की उस बात को ध्यान रखिए कि हम समायोजन करने वाले लोग हैं, हम बहुत ज्यादा इगोइस्टिक नहीं हैं।
हम्म हम्म हम्म
खैर अगर इगोइस्टिक तो BJP भी नहीं रह गई।
हम्म
कहां बिहार में किस तरीके का गठबंधन करना पड़ गया उसको सोचिए, अपनी
हम्म
सोचिए,
जीती सीटें किसको देनी पड़ गई और जो दो सीटें हारे जीते से सिर्फ उनको कितनी
हाँ, चले ठीक ठीक
बाईस
सीटें देनी पड़ गई।
ठीक।
सीटें हमने जगह सत्रह
शबनम जी भी काफी देर से
तो वो तो BJP
सीट पे लड़े हैं, बहुत शर्म की बात है
इंतजार कर रही हैं।
विश्लेषण करे,
शबनम पांडे जी,
ये उनके लिए, बहुत ही शर्म की बात है उनके
समाजवादी पार्टी अपने तमाम
शबनम पांडे जी,
लिए। बाईस सीटें मतलब सत्रह
सारे दलों को साथ रखने में सक्षम है।
जो ये आरोप मनोज यादव जी की तरफ से लगाए जा रहे हैं या तमाम विपक्षी पार्टियों की तरफ से लगाए जाते हैं, तो ये मान भी लिया जाए कि विपक्षी पार्टी वो विरोध के खातिर ऐसा बोलती हैं, लेकिन कुछ इसी तरह की भाषा आपके कुछ सहयोगियों की भी है, जिनमें कुछ साथी तो बहुत महत्वपूर्ण रहे हैं, शिवसेना जैसे, वो भी सवाल उठा रहे हैं कि एरोगेंट हो गई है BJP, उसे अपने सिवाय कोई दूसरा नजर नहीं आता।
सीट पे लड़ रहे हो।
ये ये BJP के लिए खतरे की घंटी नहीं है?
देखिए, नहीं, जब एक साथ पार्टियां रहती हैं, हम तो पूर्ण बहुमत से आए थे, फिर भी हमने अपने अलायंस को पूरी तवज्जो दी और साथ में एन डी ए की ही सरकार बनाया। हमने ये नहीं देखा कि हाँ हमें बहुमत है तो हमें किसे छोड़ना और किसे लेना।
हम्म
हम पूरी तरीके से जो अलायंस की जो नियम होता है उसके तहत ही चलते हैं।
ये तो ऐसे अलायंस का क्या फायदा? यही तो आरोप लगा रहे कि अलायंस में तो आप लोगों ने रखा लेकिन सम्मान नहीं दिया।
और ठीक है, जहां जहां चार बर्तन होते हैं वो वो खनकते ही हैं, इस पे कोई
नहीं, सोलह
नहीं, खनकता तो
बात नहीं। और दूसरी
पार्टियां
ठीक है, लेकिन घर के बाहर
बात, हमारे जो
चली गई, सोलह पार्टियां बाहर हो गई आपकी।
बर्तन आ जाए तो फिर शबनम जी गड़बड़ हो जाती है ना।
वरिष्ठ
क्या अगर घर के अंदर बर्तन खटक रहे हो तब तो ठीक है, अगर बर्तन घर के बाहर फेंकने शुरू हो जाए।
नहीं, गड़बड़ नहीं होगी। देखिए, चुनाव आते आते बहुत सी ऐसी छोटी पार्टियां हैं जो हमसे संपर्क कर रही है और हमारे साथ आएगी।
हम्म हम्म
और मैं इस बीच में एक और बात कहती हूँ, जो ये Mahagathbandhan बन रहा है इसमें देखिए, अभी आप देखते जाइए, चुनाव आते आते वर्चस्व की लड़ाई होगी।
हम्म
कोई कहेगा कि प्रधानमंत्री उत्तर प्रदेश से बनेगा तो कोई कहेगा वेस्ट बंगाल से।
चले ठीक, यानी आप लोग इस भरोसे भी हैं कि विरोधी कमजोर होंगे तो उसका फायदा हमको मिलेगा,
अक्षय जी,
सीटों की भी लड़ाई होगी,
जिसमें एक पॉलिसी आपकी ये भी है।
मैं एक महत्वपूर्ण बात कहना चाहता हूं और
प्रधानमंत्री बनने की भी लड़ाई होगी,
हम्म
वो ये है कि हम चाहते हैं
क्योंकि केवल सत्ता
हाँ
कि BJP के
पाने के लिए गठबंधन हो रहा है,
ठीक है।
लोग इसी तरह रहें घपलत में
कोई नीति नहीं है इनकी कि
हम्म
कि भैया हमारा गठबंधन नहीं बन पाएगा,
हम देश के लिए क्या करेंगे क्या नहीं। और
हम्म
हम गठबंधन को नहीं चला
हमारे वरिष्ठ पत्रकार जी ने जो
चले ठीक ठीक, नहीं
पाएंगे, हम गठबंधन
विश्लेषण किया,
आपकी बात ही मैंने
वाले लोग अच्छे
मैं मैं
कही मनोज यादव जी,
नहीं हैं, हम
कहती हूँ उन्होंने
मैंने
यही चाहते हैं।
बहुत सही विश्लेषण किया।
आपकी ही बात उनसे कही है, आपकी ही बात कही, जो आप लोग सवाल उठा रहे हैं वही शबनम पांडे जी से कहा है।
विपक्ष में आज सब ऐसे नेता हैं जो पर्चा ही लेके बोल पाते हैं, बिन पर्चा कुछ नहीं, क्योंकि ना नीति है उनके पास ना कुछ है, वो
हम्म चले ठीक, ये मैटर नहीं करता,
मोदी जी से पूछो
बस केवल
आपके पास है
कैसे बोल
मैटर लोगों के बीच में
सारी
पाते हैं,
सत्ता चाहते हैं।
पॉलिसी करती है,
नीति आपके पास है, बाकी
मोदी जी को पता है कैसे
आप लोगों से क्या वादे
सारे बेवकूफ हैं।
भाषण बोलते हैं वो।
करते हैं और लोग आपके वादों पर कितना
नहीं नहीं, उन्होंने विश्लेषण बहुत
ना नीति है ना नेता है,
यकीन करते हैं,
सही किया था।
बाकी इतने बड़े बड़े नेता जो हैं वो सब बेवकूफ हैं।
असल मैटर ये करता है। मैं अजयवीर अजयवीर सिंह जी, फिर मैं आपके पास आऊंगा।
देखिए, दो बार मायावती जी ने अपने भाषण में बार बार जो गेस्ट हाउस कांड है उसका
ठीक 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 है
तो क्या है,
भी किया,
ठीक है
आपको तो पता ही
और
ठीक है, अब
है कि
चुपचाप
गठबंधन हो हो चुका है दोनों
देश के पिछड़े दलितों को
चुपचाप इनके
दलों के बीच में,
हजारों साल शिक्षा
राष्ट्रीय अध्यक्ष
अब अब इन
से वंचित रखा
बैठे रहे।
बातों का उस पर कोई असर होगा
गया।
तो
नहीं।
तो जब पिछड़ा दलितों को
पूरी तरीके से दिखा रहा
मायावती जी ने खुद इस बात का जिक्र
वंचित रखा जाएगा
था कि जिस तरीके
किया था गेस्ट हाउस कांड का।
तो निश्चित रूप से वो हो सकता वाकपटु
से
ठीक,
ना
मायावती जी
मनोज यादव जी,
हो बनता है वो।
सपा पे, अखिलेश जी पे हावी हैं।
शबनम पांडे जी, मैं आप दोनों को रोक रहा हूं।
पूरे कॉन्फ्रेंस में पता चल रहा था मायावती जी पूरी तरीके से अखिलेश जी पे हावी थे और अखिलेश जी बार बार धन्यवाद ही दे रहे थे केवल।
अजय वीर सिंह जी काफी इंतजार कर रहे हैं और इतना ज्यादा इंतजार करना ठीक नहीं है, क्योंकि अब तक वो सीटों का इंतजार करते रहे, गठबंधन में जाने का इंतजार करते रहे और डिबेट में भी आप चाहते हैं कि वो इंतजार करें, तो ये ठीक नहीं है। यह अन्याय कम से कम हम अपने मंच पर तो अजय वीर सिंह जी के साथ नहीं होने देंगे। अजय वीर सिंह जी, विकल्प के तौर पर अगर विकल्प की जरूरत पड़ती है, सपा बसपा पे बात नहीं बनती है, Congress या BJP?
बिल्कुल नहीं, हो भी नहीं सकता समाजवादियों के रहते हुए।
मैंने पहले भी कहा कि एन डी ए के साथ जाने का कोई मतलब नहीं है। हमारा गठबंधन
ऐसा ना हो आप यहां पर बैठकर कुछ कह रहे हैं, अजीत सिंह जी के स्वर कुछ बदल जाएं।
नहीं, कुछ नहीं बदलेंगे।
हम्म
राष्ट्रीय नेतृत्व ने हमारे ने साफ कर दिया है कि हम एन डी ए के पार्ट नहीं बनेंगे, सांप्रदायिक ताकतों के साथ नहीं जाएंगे और सांप्रदायिक ताकतों को हराने का काम करेंगे।
हम्म हम्म यानी अगर दो सीट दो सीटों पर भी बात बनती तो आप तैयार हैं। दो सीटों पर जाने में फिर दिक्कत क्या है?
उत्तर प्रदेश की उत्तर प्रदेश में जो सत्ता की सत्ता की चाबी जो केंद्र सरकार की उत्तर प्रदेश से जाती है, वहां हम BJP को रोकने का काम करेंगे।
जब मोटिव जब मोटिव BJP को सत्ता से हटाना है, सर मुझे बताइए ना, आप आपकी पार्टी पर ये आरोप लगते रहे हैं जो रामविलास पासवान जी की पार्टी पर लगते लगते रहे हैं कि आप लोग भी मौसम वैज्ञानिकों की तरह हैं, जहां पर पलड़ा ज्यादा भारी देखते हैं उधर झुकाव ज्यादा बढ़ जाता है। ये ये हम नहीं कह रहे हैं, ये हम नहीं कह रहे हैं।
पलड़े की कोई पलड़े की कोई बात नहीं है। हमारी बात सिर्फ ये है कि जो किसान विरोधी पार्टी है, सांप्रदायिक पार्टी है, उनके साथ हमारे जाने का कोई मतलब नहीं है।
हाँ, तो दो सीटों में बुराई क्या? अगर दो सीटों पर बात होती है तो मान जाएंगे, दो सीटों पर, दो सीटों पर मान जाइएगा। फिर
दो सीटों की बात नहीं है, मैंने पहले भी कहा कि सीटों की बात अभी हुई नहीं है, सीटों की बात होंगी।
हो चुकी, प्रेस कॉन्फ्रेंस में ऐलान हो गया, अब तो प्रेस कॉन्फ्रेंस हो गया सर।
आप देखिए अभी गठ, आज गठबंधन, आज एक गठबंधन, अभय जी, आज एक गठबंधन का स्वरूप बना है और उस स्वरूप वो स्वरूप जो है बढ़ेगा।
औपचारिक घोषणा किसे कहते हैं सर? अड़तीस अड़तीस सीटें, छिहत्तर सीटें हो गई, रायबरेली अमेठी छोड़ दी, उसके बाद बचती दो सीटें।
आप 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 देखिए ये ये गठबंधन ये गठबंधन ये गठबंधन का स्वरूप बढ़ेगा और जैसे जैसे बढ़ेगा इसमें और भी दल आएंगे और वो दल बैठ के सारी ये बात होंगी।
आप बताइए, दो परिसीमन करा के सीटें बढ़ाइएगा क्या? हम्म हम्म
और जैसे मैंने कहा कि कोई लाइन नहीं खींची है अड़तीस अड़तीस की, वो कम ज्यादा हो सकती है।
दुबे जी, आप लोगों को भी अभी संभावना है क्या? ठीक है दुबे जी।
जो संभावनाएं थी तीन दिन पहले मेरे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी का बयान आ गया है और हमारी एक अलग रणनीति है, हम उस रणनीति पे काम कर रहे हैं।
हम्म हम्म हम्म
यू पी में ठोक के हम चुनाव लड़ेंगे और मजबूती से लड़ेंगे।
अकेले दम पर अस्सी सीटों पर, अकेले दम पर अस्सी सीटों पर।
नहीं, अब फिलहाल मैं इस बात को डिस्क्लोज नहीं करूंगा, लेकिन हम लड़ने के लिए तैयार बैठे हुए हैं और BJP को वहां पे हराने के लिए हम पूरी दम खम से हम लड़ाई लड़ेंगे और आने वाले चुन आने वाले चुनाव के बाद हम सरकार भी बनाएंगे।
रमेश ठाकुर जी, अकेले दम पर ताल ठोकने की तैयारी है?
नहीं, टाइम टाइम कुछ ज्यादा थोड़ी बता, नब्बे दिन का टाइम बचा है, तो ये तो बताना ही पड़ेगा कि सिंगल हैंड लड़ोगे या फिर
हम्म
दो से दो से
बैसाखी का।
हम्म
चार दिन के अंदर में, चार से पांच दिन के अंदर में आपको डिस्क्लोज कर दिया जाएगा, सारे मीडिया बंधुओं को बता दिया जाएगा कि हम अस्सी सीट पे लड़ रहे हैं, सत्तर सीट पे लड़ रहे हैं, पचास
हाँ।
चले ठीक, लेकिन एक सवाल तो उठेगा ना।
सीट पे लड़ रहे हैं, वो सारे चीज डिस्क्लोज कर देंगे।
देखिए, जो जो सवाल उत्तर प्रदेश के लिहाज से था, मैं शबनम जी आ रहा हूं, शबनम जी मैं आपके पास आ रहा हूं, मैंने सवाल कर दिया कि मजबूत सरकार या मजबूर
और अक्षय जी, जनता को अगर मजबूत सरकार चाहिए तो भाजपा दे सकती है और मजबूर सरकार चाहिए तो ये
मजबूत सरकार तो वो देख लिया है, जनता ने देखा
सरकार, ये ये मैंने कर दिया। और क्षेत्रीय दल
मजबूत तो देख लिए
है आपने सारी सरकारी
मजबूर सरकार ही चाहते हैं,
दो हज़ार चौदह में क्या क्या था, दो हज़ार
एजेंसियों को कैसे इस्तेमाल किया है।
क्षेत्रीय दल हमेशा मजबूर सरकार चाहते हैं।
चौदह में जो आपने आपने वोट मांगा
दो गठबंधन हुए हैं,
मैं
था, आपको पता
भारतीय जनता पार्टी का सी बी आई से
रमेश ठाकुर जी, ठीक
होगा, आपने बेरोजगारी के नाम पे वोट
गठबंधन हुआ है, सी वी जी से गठबंधन हुआ है।
सर, प्लीज प्लीज, अब चर्चा के समापन का भी वक्त है, चर्चा के समापन का वक्त है, एक फाइनल
मांगा था, आपने करप्शन के नाम पे वोट मांगा था, आपने किसानों के नाम पे वोट मांगा था, आपने गरीबी के नाम
पे बात ही नहीं करते
रिएक्शन
पे वोट मांगा था, आपने भुखमरी के नाम पे वोट मांगा
आज, आप उनकी बात ही नहीं करते,
रमेश ठाकुर जी,
था, क्या वो खत्म हो गए?
मुद्दों की तो बात ही खत्म हो
दुबे
आज आप
गई।
जी, दुबे जी, दुबे जी, अब तक रणनीति आप साफ नहीं कर पाए, अब चर्चा के समापन का वक्त हो गया, वाइंड अप करने का वक्त आ गया, तब आप रणनीति की बात कर रहे हैं।
जात पात की बात कर रहे हैं, जिन्होंने गरीबी भुखमरी के नाम पे वोट मांगा था वो जात पात की बात कर रहे हैं। ये ये आपका मिशन दो हज़ार चौदह मैं ये बताना चाहता हूँ, ये आपकी मिशन दो हज़ार चौदह है कि
तो भाजपा है,
अब टाइम अप हो गया,
आप अब क्या करना चाहते हैं,
और अगर आपको मजबूत और अस्थिर सरकार चाहिए।
टाइम अप हो गया, time up. Shabnam Pandey ji, doctor Seema Malik, Dubey ji, please please, अब समय अप हो गया।
इसलिए अब दाल नहीं गलने वाली है, आप आप दाल नहीं गलने वाली है। आपने धोखा दिया गरीबों के साथ, किसानों के साथ, मजबूर मजबूर लोगों के साथ धोखा दिया है आपने।
सर, ये बातें अभी तमाम अभी चुनावी भाषणों में बोलनी पड़ेंगी,
आपने देश के नागरिकों को धोखा दिया।
नहीं नहीं सर, ये बिल्कुल अच्छा नहीं है।
वहां पर इस्तेमाल कीजिएगा। टीवी डिबेट में हम लोग जो जिन मुद्दों पर बात करते हैं उस पर अगर स्थिर रहें तो ज्यादा बेहतर है।
जी जी जी।
दर्शक सुनना चाहते हैं आप लोगों से कि आप लोगों की स्ट्रेटेजी क्या है उनके लिए और साथ ही अपनी राजनीति को चमकाने के लिए। रमेश ठाकुर जी, बड़े संक्षेप में, फिलहाल जो स्थिति आपको नजर आ रही है कि तमाम विपक्षी दल एक साथ तो आना चाहते हैं, लेकिन जो लालसा शब्द कहा जाता है कि लालसा जो अपने खुद के हित की बात है, ये आपको नहीं लग रहा कि ज्यादा हावी है, जो काफी नुकसानदेह साबित हो सकता है?
निश्चित तौर पे अगर ये ये लोकतंत्र को बचाने की बात कर रहे हैं और लोगों की सुरक्षा की बात कर रहे हैं तो ये कहीं ना कहीं हावी हो जाएगा। अभी अजय वीर सिंह कह रहे थे कि नहीं, जो आज अड़तीस अड़तीस का जो आंकड़ा सामने आया ना वो बदलेगा, लेकिन आपको ध्यान होना चाहिए ये मायावती का अधिकृत बयान है।
हम्म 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 जी हाँ
मायावती अगर कुछ बोलती हैं तो उसमें संभावना बहुत कम रहती है।
हाँ हाँ
वो आखिरी मतलब एक पत्थर की लकीर को आपको समझना चाहिए।
हाँ हम्म
इसमें अब आप लोगों के लिए स्पेस बचा नहीं।
लेकिन रमेश रमेश ठाकुर जी, आप अखिलेश जी का भी बयान सुनिए।
हम्म हम्म
उन्होंने कहा था अगर Mahagathbandhan के लिए मुझे दो कदम पीछे हटना पड़ेगा तो मैं दो कदम पीछे हटूंगा।
हाँ हाँ
नहीं नहीं, उस स्थिति में तो
वो
आप उस उनका भी
गठबंधन नहीं जमेगा,
बहन जी के लिए कहा था, उसको
बयान देखिए।
उस स्थिति में गठबंधन नहीं हो पाएगा, क्योंकि इसमें जो गठबंधन हुआ है बहुत सारी चीजें अजय वीर सिंह जी आपको नहीं पता है, शायद आप बड़े नेताओं को थोड़ा सा फॉलो करो।
अगर आप अपने लिए लेकर गए। हम्म
अभी कुछ आपके ही नेताओं ने आ, डिबेट के बाहर मैं आपको बताऊंगा, ओम माथुर से बात हो रखी है, उन लोगों के भी दूसरे
नहीं, ये ये सिर्फ
चलिए बिल्कुल,
दूसरे वो विरोधी ने, हम एक पत्रकार
विरोधियों की चाल है रालोद को बदनाम
चलिए अब चर्चा के
आपको कह रहा है,
करने के लिए।
समापन का वक्त हो गया
ओम
पत्रकार को तो मानोगे
है, चर्चा के
माथुर जी से, एन डी ए के किसी आदमी से
है?
समापन का वक्त हो गया है, लेकिन इतना तो तय है कि मुकाबला दिलचस्प होने जा रहा है।
हमारी कोई बात नहीं हो रही है।
जहां पर एक Mahagathbandhan की बात कही जा रही थी, Mahagathbandhan अस्तित्व में भले ही ना आ पाए, लेकिन जो गठबंधन है यूपी में तो कम से कम अस्तित्व में आज की डेट में आ चुका है, जिस बात की औपचारिक घोषणा हो चुकी है। और इस तरह के एकाध गठबंधन और भी देखने को मिल सकते हैं, लेकिन ये गठबंधन एकजुटता के साथ एक मजबूत सरकार दे पाएंगे या मजबूत सरकार देने की ताकत रखते हैं, इसके लिए तो चुनावों का इंतजार करना जरूरी है। लेकिन इतना जरूर तय है कि मुकाबला दिलचस्प है, सभी लोगों ने अपनी अपनी तैयारियां पुख्ता कर ली हैं और गेंद जनता के पाले में। अब जनता पर जो भरोसा कायम करने में कामयाब होता है, जीत उसी की होगी। बहुत शुक्रिया आप सभी मेहमानों का हमारे साथ इस कार्यक्रम में शामिल होने के लिए। और इसी के साथ लोकतंत्र में आज के लिए बस इतना ही। APN News में खबरों का सिलसिला लगातार जारी।